This channel does not promote or promotion any illegal activities. All content provided by this channel is meant only for educational purpose only.
Hello दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। Dosto Aj ki is Video में हम बात करेंगे बॉलीवुड की सुपरस्टार सलमान खान की करियर की सबसे बड़ी मूवी जिसका नाम है सुल्तान। तो दोस्तों अगर आप भी सलमान खान की फ़ैन हो और अगर आप sultan movie को देखना चाहते हो और साथ ही साथ इस मूवी को बजटिंग बॉक्स ऑफिस कलेक्शन को जानना चाहते हो तो इस Video में अंत तक जरूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नाम भी ना भूलिएगा। सुल्तान अली अब्बास की जफर द्वारा की निर्देशित दो हज़ार सोलह की भारतीय हिंदी भाषा की स्पोर्ट्स की ड्रामा फिल्म है। यश राज फिल्म बैनर तहत के आदित्य चोपड़ा द्वारा की निर्मित फिल्म में सलमान खान की अनुष्का शर्मा के साथ शीर्षक चरित्र के रूप में है। फिल्म की सुल्तान अली खान पर केंद्रित है, जो एक की काल्पनिक की पहल पहलवान और हरियाणा के पूर्व की कुश्ती चैंपियन है, जिनके सफल करियर ने उनके निजी जीवन में दरार पैदा कर दी है। फिल्म 6 जुलाई 2016 को दुनिया भर में रिलीज हुई थी। इसने दुनिया भर में छः से तीन तैंतीस करोड़ मिलियन की कमाई की है। यह और यह अब तक की दसवीं सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म है। सुल्तान अली खान की एक ही मध्यम आयु वर्ग के स्थानीय की पहलवान और प्रो कुश्ती की चैंपियन है, जो हरियाणा के एक छोटे से शहर रेवाड़ी में एकांत जीवन जी रहे हैं। त्रि पटेल द्वारा की समर्थित एक निजी मिश्रित मार्शल आर्ट लीग के संस्थापक की आकाश की ओबेरॉय को उनके पिता द्वारा की सुल्तान की लोकप्रियता को बचाने के लिए भर्ती करने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। हरियाणा की यात्रा करने के बाद वह सुल्तान को भर्ती के प्रस्ताव देता है, जो स्पष्ट रूप से मना कर देता है और कहता है कि वह कुश्ती से पूरी तरह से सेवानिवृत्त हो गया है। अपनी सेवानिवृत्ति के पीछे के कारण पीछे के कारण की तलाश में आकाश सुल्तान के करीबी के दोस्त गोविंदा का सामना करता है, जो बताता है कि सुल्तान का करियर कैसे शुरू हुआ। 2008 में सुल्तान को राज्य स्तर की पहलवान और स्थानीय कुश्ती कोच की बेटी अरफा हुसैन से प्यार हो गया। हालांकि वह शुरू में उसके प्रति ठंडी होती है, लेकिन वह सुल्तान को एक ही दोस्त के रूप में स्वीकार करती है। जब वह दावा करता है कि वे प्रतिबंध हो तो वह उसका अपमान करती है और वह कहती है कि वह केवल एक अच्छी तरह से परिचित पहलवान से शादी करेगी। अपना सम्मान जीतने के लिए दृढ़ संकल्प सुल्तान खुद को गहन प्रशिक्षण के लिए समर्पित करता है। अंत का एक ही राज्य स्तरीय कुश्ती की टूर्नामेंट में जीतता है। साथ ही एक साथ अरफा भी दोनों शादी कर लेते हैं और विभिन्न अंतर्राष्ट्रीय खेलों में भारत का प्रतिनिधित्व करते हुए मान्यता की प्राप्त पहलवान बन जाते हैं। जब दोनों को अल्पता ओलंपिक के दल के लिए चुना जाता है तो अरफा को पता चलता है कि वह गर्भवती है। वह भारत के लिए ओलंपिक की स्वर्ण पदक जीतने के अपने बचपन के सपने को छोड़ देती है, जिसे सुल्तान तब पूरा करता है। उसे आश्चर्य होता है कि सुल्तान की उपलब्धि उसे घमंडी बना देती है और वह एक ही कार्यक्रम में एक ही रिपोर्टर को थप्पड़ मार देता है। वह तुर्की में स्वर्ण जीतने के लिए अरफा को उसकी नियत तरीके के करीब छोड़ देता है। लौटने पर उन्होंने पाया कि उनके नवजात बेटी की गंभीर की रक्ताल्पता के कारण मृत्यु हो गई थी। बच्चे के पास एक दुर्लभ ओ की रक्त प्रकार था, जो सुल्तान के समान था, जिसकी अनुपस्थिति ने बच्चे को दाता से वंचित कर दिया। गुस्से में अरफा सुल्तान को छोड़कर अपने पिता के साथ रहने का फैसला करती है। अपनी पति और अपनी पत्नी और बच्चे को खोने से उदास सुल्तान अपने बेटे के नाम का ब्लड बैंक खोलने के लिए धन जुटाता है। आज के समय में आकाश सुल्तान से वादा करता है कि टूर्नामेंट की सुपर पुरस्कार की राशि ब्लड बैंक की खोलने की उसके सपने को पूरा करेगी। सुल्तान भाग लेने के लिए सहमत हो जाता है और दिल्ली में प्रशिक्षण के लिए यात्रा करता है, जहां आकाश उसे एमएमए कोच को फतेह सिंह से मिलवाता है, जो शुरू में उसे मना कर देता है, लेकिन उसके दृढ़ की संकल्प को देखने के बाद सहमत हो जाता है। दो महीने की प्रशिक्षण के बाद सुल्तान अपनी काया को वापस पा लेता है और सीखता है कि फ्रीस्टाइल में कुश्ती कैसे की जाती है। अपनी पहली लड़ाई में सुल्तान ने कैपोइरा शैली का उपयोग करके प्रतिद्वंदी को हरा दिया। वह जल्द ही मैचों की एक ही श्रृंखला जीतकर और इस प्रक्रिया में अरफा का समर्थन प्राप्त करेंगे, एक ही राष्ट्रव्यापी की सनसनी बन जाता है। प्रतिद्वंदी टायरन के एक वुडली के खिलाफ सेमीफाइनल और दौर के दौरान सुल्तान लड़ाई जीत जाता है, लेकिन गंभीर रूप से घायल हो जाता है और उसे अस्पताल में भर्ती होना पड़ता है। डॉक्टर आकाश को बताता है कि सुल्तान को दोबारा युद्ध नहीं करना चाहिए कि कहीं ऐसा ना हो कि उसके चोटों घातक हो जाए। अरफा वार्ड में आती है और उसे लड़ाई जारी रखने के लिए प्रेरित करती है।
फाइनल मैच के दौरान सुल्तान अपने प्रतिद्वंदी को हराने के लिए अपने दर्द पर काबू पाता है और अंत में टूर्नामेंट की जीत जाता है और अपनी पत्नी के साथ फिर से सुल्तान पुरस्कार राशि का उपयोग करके एक ब्लड बैंक की खोलता है और अरफा कुश्ती शुरू करती है। कुछ साल बाद वह एक ही अच्छी को जन्म देती है, जिसे सुल्तान पहलवान के रूप में प्रतिनिधित्व करना शुरू कर देता है। इस परियोजना की घोषणा पहले जून 2015 में यूट्यूब पर जारी टीजर के साथ की गई थी। खान फिल्म में हरियाणा के एक ही पहलवान की भूमिका निभाते नजर आएंगे। फिल्म की तैयारी के लिए खान ने लायनल की स्टोर के मार्गदर्शन में कुश्ती प्रशिक्षण लिया। अक्टूबर 2015 में अमेरिकी की अभिनेता के सिल्वेस्टर के स्टेलोन फिल्म के खान के ऑन स्क्रीन कोच के रूप में कास्ट किए जाने की खबरें थी। हालांकि फिल्म की कार्यकारी की निर्माता राजा मुखर्जी ने साफ किया कि स्टैलोन की फिल्म में अभिनय करेंगे। बाद में संजय की दत्त को खान के आग्रह के अनुसार कोच की भूमिका निभाने की अफवाह उड़ाई गई। हालांकि बाद में खान ने बताया कि उन्होंने कभी भी दत्त की भूमिका के लिए आदित्य चोपड़ा पर जोर नहीं दिया। दिसंबर 2015 में रणदीप ने हुड्डा को बाद में फिल्म में खान को कोच की भूमिका निभाने के लिए साइन किया। काई पो चे की अमित शान की कथित तौर पर प्रसिद्धि को युवा सुल्तान की भूमिका के लिए साइन किया गया था। हालांकि मार्च 2016 में उन्होंने पुष्टि की कि वह खान के छोटे भाई की भूमिका निभा रहे हैं। एमएम के फाइटर की टायरन वुडली को फिल्म में अन्य सेनानियों के साथ खान के साथ साइन किया गया है। जनवरी 2016 में अनुष्का शर्मा के खान के साथ महिला प्रधान भूमिका निभाने के लिए साइन किया गया था। एक पहलवान के रूप में अपनी भूमिका के लिए शर्मा ने फिल्म के लिए कुश्ती की शिक्षा ली। फरवरी 2016 में बस्को किसिंजर को फिल्म के कोरियोग्राफर के रूप में साइन किया गया था, वैभवी मर्चेंट की जगह जिन्होंने व्यक्तिगत की प्रतिबद्धताओं के कारण फिल्म छोड़ दी थी। फिल्म का प्री प्रोडक्शन अक्टूबर 2015 में शुरू हुआ, जहां खान ने फिल्म में अपने चरित्र की एक तस्वीर फेसबुक पर पोस्ट की। फिल्म को मुख्य फोटोग्राफी दिसंबर 2015 में एनडी के स्टूडियो कर्जत की और डेब्यू जेडब्ल्यू की मैरियट की मुंबई में शुरू हुई, जहां फिल्म का पहला शेड्यूल फिल्माया गया था। पहला शेड्यूल का फिल्मांकन दिसंबर 2015 के अंत में पूरा किया गया था। दूसरा शेड्यूल का फिल्मांकन 2016 जनवरी 2016 में शुरू किया गया था, जहां खान ने एक्शन दृश्यों के लिए फिल्माया गया था। मार्च 2016।
की शुरुआत में एक गाना गया फिल्माया गया था, जिसे फराह खान ने कोरियोग्राफर किया था। कथित तौर पर खान और शर्मा के बीच की एक्शन की सीक्वेंस फिल्माया गया था। फिल्म के कुछ सीक्वेंस में दिल्ली की 360 साल पुरानी जामा मस्जिद होगी। अप्रैल 2016 के अंत में मुख्य अभिनेता सलमान खान को उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरपुर नगर में शूटिंग के एक हिस्से के रूप में स्कूटर की सवारी करते देखा गया था। फिल्म ने अपने पहले ही तीन दिनों में लगभग दो से छः करोड़ की कमाई की। ऐसा करने वाली यह पहली भारतीय फिल्म बन गई। इसने अपनी विस्तारित पाँच दिवसीय शुरुआत की सप्ताह से लगभग 328 करोड़ की कमाई की। तीन अगस्त 2016 तक फिल्म ने भारत में 416 करोड़ रुपये और विदेशों में 24 करोड़ 24 मिलियन की डॉलर की कमाई की। अब तक की चौथी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म बन गई। चीन में रिलीज होने से पहले फिल्म दुनिया भर में कमाई पाँच सौ उनासी पच्चीस करोड़ थी, जिसमें भारत में चार सौ इक्कीस पच्चीस करोड़ और विदेशों में एक सौ अंठावन करोड़ शामिल है। 9 दिसंबर 2018 तक चीन में रिलीज के बाद फिल्म ने दुनिया भर में छः सौ तेईस की तैंतीस करोड़ मिलियन की कमाई की है। सुल्तान ने अग्रिम की बुकिंग के लिए एक ही नया रिकॉर्ड बनाया। अपनी रिलीज के दिन सुल्तान को औसतन के सत्तर दर्शक मिले और लगभग की छत्तीस चौवन करोड़ की कमाई की। अपने दूसरे सप्ताह के अंत तक फिल्म ने अनुमानित की दो सौ अठहत्तर करोड़ की कमाई कर ली थी। इसका अंतिम घरेलू सकल की चार सौ इक्कीस पच्चीस करोड़ था। 24 जुलाई 2016 तक फिल्म ने संयुक्त राज्य और कनाडा में अनुमानित उनचालीस सौ उनसठ करोड़, संयुक्त अरब अमीरात और खाड़ी सहयोग की परिषद में बावन से चौरानवे करोड़ की, यूनाइटेड की किंगडम में चौदह से सात करोड़ की, ऑस्ट्रेलिया में छः से पैंसठ करोड़ तीस करोड़ का संग्रह किया था। पाकिस्तान और नए क्षेत्रों में तीस करोड़, यूनाइटेड की किंगडम में यह मिलियन से अधिक के साथ खुला और वर्ष के अंत तक सकल अठारह मिलियन हो गई, जिससे यह 2016 की यूके की दूसरी सबसे अधिक कमाई करने वाली विदेशी भाषा की फिल्म बन गई। दंगल के नीचे की जुलाई 2016 तक फिल्म ने न्यूजीलैंड में दो सौ तिरानवे करोड़ और मलेशिया में 109 करोड़ का संग्रह किया था। 10 जुलाई 2016 तक फिल्म ने जर्मनी में 33 लाख रुपए कमाए थे। तीसरी सप्ताह के अंत में सुल्तान की कुल विदेशी कमाई लगभग की बाईस से सत्तावन मिलियन डॉलर की एक सौ इक्यावन की दो करोड़ थी। तीन अगस्त 2016 तक सुल्तान विदेशों में चौबीस से दो मिलियन डॉलर की एक सौ इकसठ करोड़ की कमाई की थी, जिससे यह विदेशी बाजारों में छठी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म बन गई।
इसकी चीन में रिलीज से पहले इसकी विदेशी कमाई की 180 करोड़ थी। चीन में जहां फिल्म 31 अगस्त 2018 को रिलीज हुई, फिल्म ने 16 दिसंबर 2018 तक चौवन मिलियन अमेरिकी की डॉलर की कमाई की। 9 दिसंबर 2018 को समाप्त की समाप्त के दौरान की साप्ताहिक की चीन बॉक्स ऑफिस की चार्ट पर फिल्म में सातवें नंबर पर पहुंच गई। 9 दिसंबर 2018 तक फिल्म ने विदेशों में मिलियन की कमाई की है। इस फिल्म पर आधारित एक आधारित के गेम की निन्यानवे गेमर्स की द्वारा की मोबाइल की मोबाइल फ़ोन के लिए जारी किया गया। 6 जुलाई 2016 को फिल्म की डिजिटल की कॉपी डार्कनेट में उपलब्ध होने की सूचना मिली थी। इस बात की पुष्टि करते हुए कि निर्माताओं की द्वारा सीबीएफसी की बोर्ड को समीक्षा के लिए भेजे गए नमूने से प्रतिलिपि बनाई गई थी, लीक की जांच कर रहे हैं। साइबर अपराध की विशेषज्ञों ने कहा कि रिसुआ की पुष्टि हो गई है। फिल्म की प्रतिलिपि डार्कनेट पर उपलब्ध है और जल्द ही यह योग्य टोरेंट पर उपलब्ध है। हालांकि फिल्म की निर्माता यश राज फिल्म ने इस तरह के विकास से इनकार किया कि एक निजी अन्वेषक की किसलय की चौधरी ने दावा किया। दो घंटे छत्तीस मिनट लंबी फिल्म की उपलब्ध थी और उसकी उसी का स्क्रीनशॉट में ट्विटर के साथ साझा किया। उन्होंने कहा, मंगलवार शाम से कई वेबसाइटों को अवरुद्ध कर दिया गया है और लिंक तुरंत हटा दिया गया था कि उन्होंने कहा। सलमान खान की पटकथा के लेखक के सलीम खान और उनकी पहली पत्नी सुशीला चरक से सबसे बड़े बेटे हैं, जिन्होंने सलमा नाम का अपनाया था। 27 दिसंबर उन्नीस सौ पैंसठ को एक मुस्लिम पिता और हिंदू मां के घर जन्म खान का पालन पोषण दोनों धर्मों में हुआ। उन्नीस सौ अस्सी में जब सलमा और सलीम का तलाक हो गया और उनके पिता ने अभिनेत्री हेलेन से शादी कर ली। तलाक हो गया और उनके पिता की पिता ने अभिनेत्री हेलेन से शादी कर ली तो उनके पिता के साथ बच्चों की संबंध शत्रुतापूर्ण हो गए और विदेशों में और वर्षों के बाद ही ठीक हुए। सलमान खान के दादा दादी अलाकोई की पश्तून थे, अफगानिस्तान से, जो अठारह वर्ष के दशक के मध्य में इंदौर राज्य इंदौर की रेडी रेजी की डेंस की अब मध्य प्रदेश में ब्रिटिश भारत में आकर बस गए थे। हालांकि अब जसीम खान ने अभिनेता की अपने जीवन में कहा है कि उनके पूर्वज ब्रिटिश की भारत की वर्तमान खैबर की पख्तूनख्वा की पाकिस्तान की उत्तर पश्चिम की सीमा प्रांत की स्वाति घाटी में मलकंद के यूसुफजई की पश्तून की अकुजई की उप जनजाति के थे। उनके दादा अब्दुल रशीद खान इंदौर राज्य के उप महानिरीक्षक थे।
जिन्हें होलकर काल की दिलेर जंग की पुरस्कार के सम्मानित किया गया था। खान की मां की एक गृहिणी है, जिनके पिता बलदेव सिंह चरक की एक डोगरा की राजपूत जम्मू और कश्मीर के जम्मू से आते हैं और उनकी मराठी मां महाराष्ट्री आती है। खान की हिंदी और अंग्रेजी के अलावा मराठी भी बोल सकते हैं। उनके दो भाई हैं अरबाज खान और सोहेल खान और दो बहनें अलवीरा खान अभिनेत्री हो, जिनकी शादी अभिनेता निर्देशन की अतुल की अग्निहोत्री और एक ही दर्जन बहन की अप्रिता से हुई है। सलमान ने अपनी स्कूली शिक्षा की मुंबई के ब्रांड का एक सेट के स्टेनिलाइंस की हाई स्कूल में पूरी की, जैसा कि उनके छोटे भाइयों की अरबाज और सोहेल ने किया था। इससे पहले कि उन्होंने अपने छोटे भाई अरबाज के साथ कुछ वर्षों तक ग्वालियर के सिंधिया स्कूल में पढ़ाई की, जिन्होंने मुंबई के सेंट के जेवियर्स के कॉलेज में पढ़ाई की लेकिन पढ़ाई छोड़ दी थी। उन्नीस सौ उनासी तिरानवे प्रापान और सफलता के खान ने अपनी अभिनय की शुरुआत की उन्नीस सौ अट्ठासी की फिल्म बीवी हो तो ऐसी से की, जिसे में उन्होंने एक ही सहायक की भूमिका निभाई। उन्होंने सूरज आर बड़जात्या की रोमांटिक पारिवारिक ड्रामा मैंने प्यार किया उन्नीस सौ उनासी में प्रमुख की भूमिका निभाई, जो उस समय सबसे अधिक कमाई करने वाली भारतीय फिल्मों में से एक बन गई। इसने उन्हें उसी समारोह में सर्वश्रेष्ठ पुरुष की प्रापण के लिए नामांकन के साथ साथ फिल्मफेयर की सर्वश्रेष्ठ की अभिनेता के लिए अपना पहला नामांकन अर्जित किया। बाद वाले को बड़जात्या को सम्मानित किया। मैंने प्यार किया को अंग्रेजी में when love की क्लस स्पेनिश में तो अम्मो और तेलुगु में प्रमुख पावरालू के रूप में डब किया गया था। उन्नीस सौ नब्बे में खान की अभिनीत एक फिल्म की रिलीज हुई बागी बॉक्स ऑफिस पर सफल रही। इसके बाद उन्नीस सौ इक्यानवे में तीन सामान्य रूप से सफल फिल्में रही, पत्थर के फूल, सनम बेवफा और कुर्बानी। उसी वर्ष खान ने संजय दत्त और माधुरी दीक्षित के साथ रोमांटिक ड्रामा साजन में सह कलाकार के रूप में काम किया। उन्नीस सौ चौरानवे में खान राजकुमार संतोषी की अंदाज अपना अपना में आमिर खान के साथ सह कलाकार दिखाई दिए। रिलीज के समय फिल्म बॉक्स ऑफिस पर असफल रही, लेकिन पिछले कुछ वर्षों में इसने एक परत का दर्जा हासिल कर लिया है कि बाद में वर्ष में उन्होंने निर्देशन की सूरज बड़जात्या के साथ रोमांस हम आपके हैं कौन में सहयोग किया। सह कलाकार की माधुरी दीक्षित उन्नीस सौ पंचानवे की पुरस्कार सत्रह के दौरान फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ फिल्म के निर्देशन के अभिनेत्री के लिए तीन फिल्मफेयर पुरस्कार जीतने।
इसने वर्ष की सबसे लोकप्रिय फिल्म होने का राष्ट्रीय पुरस्कार भी जीता। दुनिया भर में दो मिलियन की दो मिलियन से अधिक की कमाई करने वाली यह फिल्म उस साल की सबसे बड़ी बॉलीवुड हिट और उस समय तक की सबसे अधिक कमाई करने वाली भारतीय फिल्म बन गई। यह बॉक्स ऑफिस की इंडिया की हिंदी सिनेमा में अब तक की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर की सूची में से एक है। 2006 में बॉक्स ऑफिस की इंडिया के अनुसार यह अब तक की चौथी सबसे अधिक कमाई करने वाली बॉलीवुड फिल्म थी। उन्नीस सौ पंचानवे में उन्होंने राकेश रोशन के करण अर्जुन में शाहरुख खान के साथ अभिनय किया। दोनों ने भाइयों की भूमिका निभाई जो परिवार की शत्रुओं के द्वारा मारे जाने के बाद पुनर्जन्म लेते हैं। करण के रूप में उनकी भूमिका ने उन्हें उन्नीस सौ पंचानवे फिल्म फेयर और अभिनेता की पुरस्कार के लिए नामांकित किया गया। उन्नीस सौ छियानवे में खान ने संजय लीला भंसाली के निर्देशन में बनी पहली फिल्म खामोशी द म्यूजिकल में अभिनय किया। वह भी दिखाई दिए और राज कंवर के एक्शन ने जीत को हिट कर दिया। उन्नीस सौ संतानवे में उनकी दो रिलीज हुई, जुड़वा और औजार। पहली डेविड धवन के द्वारा निर्देशित एक कॉमेडी थी जिसमें उन्होंने जन्म के समय अलग हुआ जुड़वा बच्चों की दोहरी भूमिका निभाई। खान ने उन्नीस सौ अंठानवे में पांच अलग अलग फिल्मों में काम किया। उनकी पहली release romantic comedy film Pyaar Kiya Toh Darna Kya थी, जो काजोल के साथ थी, जो उस साल की सबसे बड़ी व्यावसायिक सफलताओं में से एक थी। इसके बाद मध्यम रूप से सफल नाटक की जब प्यार किया तो किससे होता है आया, जिसमें खान ने एक ऐसे युवक की भूमिका निभाई जिसने अपने बेटे होने का दावा करने वाले एक बच्चे को अपनी हिरासत में लेना होता है। फिल्म में खान के प्रदर्शन ने अनुकूल आलोचनात्मक की समीक्षा अर्जित की। उन्होंने करण जौहर के निर्देशन में बनी पहली फिल्म कुछ कुछ होता है मैं एक विस्तारित की कैमियो भी किया, जिसके लिए उन्होंने सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता की श्रेणी के तहत दूसरा फिल्म फेयर पुरस्कार अर्जित किया। उन्नीस सौ निन्यानवे में खान ने तीन फिल्मों में अभिनय किया, हम साथ साथ हैं, बीवी नंबर एक और हम दिल दे चुके सनम में ऐश्वर्या राय और अजय देवगन के साथ, जिसने उन्हें फिल्मफेयर पुरस्कार में एक सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का नामांकन दिलाया। फिल्म में उनकी प्रदर्शन की अनुकूल समीक्षा की गई, जिसमें रेडिफ की शर्मिला की टेलीकॉम ने कहा, सलमान प्यारे हैं, वह नाटकीय दृश्यों में हैम करते हैं, लेकिन कॉमेडी और उन रोमांटिक दृश्यों को करने में बहुत सहज दिखते हैं। दो हज़ार बीस में खान ने चोरी चोरी चुपके चुपके में दिखाई दिए, जिसने सरोगेट बच्चे के जन्म के मूल्य को संबोधित किया। इसमें खान ने एक अमीर की उद्योगपति की भूमिका निभाई जो अपनी पत्नी के बांझ होने के बाद एक सरोगेट मां को काम पर रखता था। रेडिट की सुकन्या वर्मा ने लिखा है कि फिल्म में एक बेतुकी कहानी थी, लेकिन साथ ही कलाकारों का सहज प्रदर्शन भी था, जिससे इसके अन्य दोषों को काम में काम करने की मदद मिली। 2002 में उन्होंने हम तुम्हारे हैं सनम में अभिनय किया। तेरे नाम 2003 के लिए तरण आदर्श ने उनके बारे में कहा, सलमान खान एक ऐसी भूमिका में असाधारण है जो उन्हें टी के लिए फिट बैठता है। वह उन दृश्यों में आग लगाती है जो बेचैनी की मांग करती है, लेकिन कठिन बाहरी के नीचे एक कमजोर व्यक्ति होता है और यह पहलू अंदर होता है, विशेष रूप से कि बाद के रीलों में सामने आता है। उनकी भावनात्मक की विस्फोट शानदार है। निर्देशन की सतीश की कौशिक ने फिल्म के खान के काम में खाम को खान को काम को मजबूत मानते हुए कहा, सलमान ने फिल्म में शानदार प्रदर्शन किया है। उन्होंने एक ग्रहण की अपरागत की प्रदर्शन किया है। मेरा मानना है कि यह सलमान खान की करियर का अब तक का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन है। उन्होंने मुझसे शादी करोगी 2004 और नो एंट्री 2005 जैसी कॉमेडी के साथ अपना करियर जारी रखा। खान ने 2007 की शुरुआत सलमाए एवं की इश्क फिल्म से की थी। वह हॉलीवुड की फिल्म मैरी गोल्ड में अमेरिकी अभिनेत्री की अली लटर के साथ दिखाई दिए। फिल्म ने एक ही भारतीय पुरुष और एक ही अमेरिकी महिला प्रेम कहानी को बताया। खान ने 2009 के दौरान की गेम शो के दम के दूसरे सीजन को मेजबानी की। बेज एशिया यूके की 2008 की एक रिपोर्टर के अनुसार शो ने सोनी के एंटरटेनमेंट टेलीविज़न के लिए भारतीय टेलीविज़न की रेटिंग में अपना तीसरा स्थान हासिल करने के लिए सत्यापित लक्ष्य की रेटिंग की अंक की टीआरपी अर्जित की। 2009 की वर्तमान की व्यवसायिक की सफलता वह कोरियोग्राफर से निर्देशन में बने प्रभु देवा द्वारा की निर्देशित वांटेड में दिखाई दिए। फिल्म को आमतौर पर सकारात्मक समीक्षा मिली। बॉलीवुड की हंगामा के तरण आदर्श ने इसे पाँच में से चार स्टार रेटिंग दी। सलमान खान की स्टार पावर पर सवारी चाहता था। वह शहर में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता नहीं हो सकता, लेकिन वांटेड जैसी फिल्म में एक भूमिका में जो उनकी व्यक्तियों के बिस्तर की तरह लगता है, आप किसी और के बारे में नहीं सोच सकते जो इस भूमिका को फल फूल रहे। रेडिट की राजा सेन ने 25 की रेटिंग दी और कहा, लेखन शौकिया और बकवास दोनों, जबकि गाने सादे गुण हैं। खान भले ही मजे कर रहे हो, लेकिन वांटेड जैसा फिल्म इस बात को रेखांकित करती है कि बॉलीवुड युवा की प्रमुख पुरुषों की एक नस्ल की कितनी बुरी तरह से ज़रूरत है और मौजूदा लोगों की किस तरह फिट होने वाली की भूमिकाओं की ज़रूरत है।
वह उस वर्ष दो अन्य फ़िल्मों में मैं और मिसेज के खाना और लंदन की ड्रीम्स में दिखाई दिए। 2010 में खान की पहली रिलीज़ अनिल शर्मा की फ़िल्म वीर थी। अपनी अगली फ़िल्म दबंग में खान ने अप फ़िल्म में हास्य प्रभाव वाले एक निडर पुलिस वाले की भूमिका निभाई। इकोनॉमिक टाइम्स ने फ़िल्म को बेवकूफ़ और साजिश और विश्वसनीयता के मामले में पूर्ण असंगति होने के बावजूद अपनी व्यावसायिक सफलता के लिए उल्लेखनीय बताया। टाइम्स ने उद्योग को भी नोट किया कि लोकप्रियता ने लोकप्रियता को खान की उपस्थिति के लिए जिम्मेदार ठहराया, जिसमें कहा गया है कि वे सलमान खान के स्टार करिश्मे को इसके एक्शन का श्रेय देते हैं जो चुलबुले पांडे की अतिशयता की भविष्यवाणी की बेलगाम उत्साह और जोश के साथ करने में कामयाब रहे हैं। दबंग ने कई पुरस्कार जीते, जिसमें संपूर्ण की मनोरंजन प्रदान करने वाली एक सर्वश्रेष्ठ लोकप्रियता फ़िल्म का राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कार शामिल है। बाद में इसे तमिल और तेलुगु में दोबारा बनाया गया। फ़िल्म का निर्माण उनके भाई अरबाज खान ने किया था। हिंदुस्तान टाइम्स के द्वारा यह बताया गया कि फ़िल्म पूरे देश में पूरे घर में खुल गया। खान को उनके प्रदर्शन के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए स्टार स्क्रीन अवार्ड और star of the year male के लिए स्टार डस्ट अवार्ड मिला। उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए उनके छठे फ़िल्मफेयर पुरस्कार के लिए भी नामांकित किया गया था कि अनुपमा चोपड़ा ने अपनी प्रदर्शन के बारे में लिखा, यह एक जीवन भर की भूमिका है जो सलमान खान के इसे ऐसे काटती है जैसे कोई भूखा आदमी दावत खा जाता है। वह पूरी तरह से उसमें रहता है, अकड़ता और लड़खड़ाता है और यहाँ तक कि खुद को धोखा भी देता है। खान की 2011 की पहली रिलीज़ रेडी थी। रेडी ने 2011 की दूसरी सबसे अधिक कमाई करने वाली बॉलीवुड फ़िल्म होने का रिकॉर्ड बनाया। वह अगली बार बॉडीगार्ड में दिखाई दिए, जो 2010 में इसी नाम का मलयालम फ़िल्म की रीमेक थी। फ़िल्म की समीक्षकों के द्वारा अच्छी तरह से प्राप्त नहीं हुई थी, हालाँकि यह वर्ष की भारत की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फ़िल्म बनी। खान की 2012 की पहली रिलीज़ एक था टाइगर थी, जहां उन्होंने कैटरीना कैफ के साथ अभिनय किया और एक भारतीय जासूस के रूप में काम किया। फ़िल्म को समीक्षकों से मिली-जुली प्रतिक्रियाएँ मिली और बॉक्स ऑफ़िस पर बेहद मज़बूत संग्रह की शुरुआत हुई। यह फ़िल्म यशराज की फ़िल्म के साथ उनके पहले जुड़ाव को चिह्नित करती है। खान ने दो बारे में अरबाज खान के निर्माण के तहत दबंग की अगली कड़ी दबंग दुई को रिलीज किया। दबंग दुई अंत की वित्तीय की स्तर पर 25 मिलियन के राजस्व के साथ एक बड़ी वित्तीय के सफलता के रूप में उभरा। एक साल के अंतराल के बाद खान की 2014 की पहली रिलीज जय हो थी, जिसमें उन्होंने डेजी शॉ के साथ अभिनय किया था। उनकी दूसरी रिलीज किक एक तेलुगु फिल्म की रीमेक है, जिसने रू ईद पर भारत में दो अरब क्लब। उन्होंने फिल्म का हैंगओवर गीत भी गाया। खान की 2015 की पहली फिल्म बजरंगी भाईजान, जो ईद पर रिलीज हुई थी, को आलोचकों और जनता से प्रशंसा मिली और रिलीज होने पर बॉक्स ऑफिस के कई रिकॉर्ड तोड़ दिए। फिल्म ने अपने पहले सप्ताह में एक सौ चौरासी मिलियन अमेरिकी डॉलर की कमाई करते हुए पीके के पिछले रिकॉर्ड को पीछे छोड़ दिया। पीके के बाद 30 क्लब में प्रवेश करने वाली यह खान की पहली और दूसरी बॉलीवुड फिल्म थी। यह फिल्म वर्तमान में भारत और दुनिया भर में छः अरब से अधिक का संग्रह के साथ दूसरी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली बॉलीवुड फिल्म है। बजरंगी भाईजान ने अपनी रिलीज के 20 दिनों को भीतर 30 करोड़ को पार कर लिया और भारत में अब तक की दूसरी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई, जबकि उनकी दूसरी फिल्म प्रेम रतन धन पायो एक दिवाली रिलीज की आलोचकों और जनता से मिश्रित समीक्षा मिली और रिलीज के बाद बॉक्स ऑफिस पर कई रिकॉर्ड तोड़े। यह फिल्म की एक मिलियन से अधिक की कमाई करने वाली सलमान खान की लगातार नौवीं फिल्म बन गई। फिल्म ने अपने पहले सप्ताह में एक सौ तिहत्तर मिलियन की कमाई की। 25 नवंबर तक फिल्म ने दो से एक मिलियन का संग्रह किया। इसके साथ खान ने तीन बैंक टू की बैंक फिल्में देने वाले एकमात्र अभिनेता बन गए जिन्होंने घरेलू स्तर पर दो मिलियन से अधिक की कमाई की। वह भारत में ही वर्ष में मिलियन के से अधिक की घरेलू संग्रह वाले करने के संग्रह करने वाली एकमात्र अभिनेता बन गए। हेलो दोस्तों, स्वागत हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। Dosto Aj ki is Video में हम बात करेंगे बॉलीवुड की सुपरस्टार सलमान खान की करियर की सबसे बड़ी मूवी जिसका नाम है सुल्तान। तो दोस्तों अगर आप भी सलमान खान की फ़ैन हो और अगर आप sultan movie को देखना चाहते हो और साथ ही साथ इस मूवी को बजटिंग बॉक्स ऑफिस कलेक्शन को जानना चाहते हो तो इस Video में अंत तक जरूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नाम भी ना भूलिएगा।
सुल्तान अली अब्बास की ज़फ़र द्वारा की निर्देशित 2016 की भारतीय हिंदी भाषा की स्पोर्ट्स की ड्रामा फ़िल्म है। यश राज फ़िल्म बैनर तहत के आदित्य चोपड़ा द्वारा की निर्मित फ़िल्म में सलमान खान की अनुष्का शर्मा के साथ शीर्षक चरित्र के रूप में है। फ़िल्म की सुल्तान अली खान पर क्रेडिट है, जो एक ही काल्पनिक की पहल पहलवान और हरियाणा के पूर्व की कुश्ती चैंपियन हैं, जिनके सफल करियर ने उनके निजी जीवन में दरार पैदा कर दी है। फ़िल्म 6 जुलाई 2016 को दुनिया भर में रिलीज़ हुई थी। इसने दुनिया भर में छः से तीन तैंतीस करोड़ मिलियन की कमाई की है। यह और यह अब तक की दसवीं सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फ़िल्म है। सुल्तान अली खान की एक ही मध्यम आयु वर्ग के स्थानीय की पहलवान और प्रो कुश्ती की चैंपियन है, जो हरियाणा के एक छोटे से शहर रेवाड़ी में एकांत जीवन जी रहे हैं। त्रि पटेल द्वारा की समर्थित एक निजी मिश्रित मार्शल आर्ट लीग के संस्थापक की आकाश की ओबेरॉय को उनके पिता द्वारा की सुल्तान की लोकप्रियता को बचाने के लिए भर्ती करने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। हरियाणा की यात्रा करने के बाद वह सुल्तान को भर्ती के प्रस्ताव देता है, जो स्पष्ट रूप से मना कर देता है और कहता है कि वह कुश्ती से पूरी तरह से सेवानिवृत्त हो गया है। अपनी सेवानिवृत्ति के पीछे के कारण पीछे के कारण की तलाश में आकाश सुल्तान के करीबी के दोस्त गोविंदा का सामना करता है, जो बताता है कि सुल्तान का करियर कैसे शुरू हुआ। 2008 में सुल्तान को राज्य स्तर की पहलवान और स्थानीय कुश्ती कोच की बेटी अरफा हुसैन से प्यार हो गया। हालाँकि वह शुरू में उसके प्रति ठंडी होती है, लेकिन वह सुल्तान को एक ही दोस्त के रूप में स्वीकार करती है। जब वह दावा करता है कि वे प्रतिबंध हो तो वह उसका अपमान करती है और वह कहती है कि वह केवल एक अच्छी तरह से परिचित पहलवान से शादी करेंगी। अपना सम्मान जीतने के लिए दृढ़ संकल्प सुल्तान खुद को गहन प्रशिक्षण के लिए समर्पित करता है। अंत का एक ही राज्य स्तरीय कुश्ती की टूर्नामेंट में जीतता है। साथ ही एक साथ अरफा भी दोनों शादी कर लेते हैं और विभिन्न अंतर्राष्ट्रीय खेलों में भारत का प्रतिनिधित्व करते हुए मान्यता की प्राप्त पहलवान बन जाते हैं। जब दोनों को अल्पता ओलंपिक के दल के लिए चुना जाता है तो अरफा को पता चलता है कि वह गर्भवती है। वह भारत के लिए ओलंपिक की स्वर्ण पदक जीतने के अपने बचपन के सपनों को छोड़ देती है जिसे सुल्तान तब पूरा करता है। उसे आश्चर्य होता है कि सुल्तान की उपलब्धि उसे घमंडी बना देती है और वह एक ही कार्यक्रम में एक ही रिपोर्टर को थप्पड़ मार देता है। वह तुर्की में स्वर्ण जीतने के लिए अरफा को उसकी नियत तरीके के करीब छोड़ देता है। लौटने पर उन्होंने पाया कि उनके नवजात बेटी की गंभीर की रक्ताल्पता के कारण मृत्यु हो गई थी। बच्चे के पास एक दुर्लभ ओ की रक्त प्रकार था, जो सुल्तान के समान था, जिसकी अनुपस्थिति ने बच्चे को दाता से वंचित कर दिया। गुस्से में अरफा सुल्तान को छोड़कर अपने पिता के साथ रहने का फैसला करती है। अपनी पति और अपनी पत्नी और बच्चे को खोने से उदास सुल्तान अपने बेटे के नाम का ब्लड बैंक खोलने के लिए धन जुटाता है। आज के समय में आकाश सुल्तान से वादा करता है कि टूर्नामेंट की सुपर पुरस्कार की राशि ब्लड बैंक की खोलने की उसके सपने को पूरा करेगी। सुल्तान भाग लेने के लिए सहमत हो जाता है और दिल्ली में प्रशिक्षण के लिए यात्रा करता है, जहां आकाश उसे एमएमए कोच को फतेह सिंह से मिलवाता है, जो शुरू में उसे मना कर देता है लेकिन उसके ढूंढ की संकल्प को देखने के बाद सहमत हो जाता है। दो महीने की प्रशिक्षण के बाद सुल्तान अपनी काया को वापस पा लेता है और सीखता है कि फ्रीस्टाइल में कुश्ती कैसे की जाती है। अपनी पहली लड़ाई में सुल्तान ने कैपोइरा शैली का उपयोग करके प्रतिद्वंदी को हरा दिया। वह जल्द ही मैचों की एक ही श्रृंखला जीतकर और इस प्रक्रिया में अरफा का समर्थन प्राप्त करेंगे, एक ही राष्ट्रव्यापी की सनसनी बन जाता है। प्रतिद्वंदी टायरन के वुडली के खिलाफ सेमीफाइनल और दौर के दौरान सुल्तान लड़ाई जीत जाता है, लेकिन गंभीर रूप से घायल हो जाता है और उसे अस्पताल में भर्ती होना पड़ता है। डॉक्टर आकाश को बताता है कि सुल्तान को दोबारा युद्ध नहीं करना चाहिए कि कहीं ऐसा ना हो कि उसके चोटों घातक हो जाए। अरफा वार्ड में आती है और उसे लड़ाई जारी रखने के लिए प्रेरित करती है। फाइनल मैच के दौरान सुल्तान अपने प्रतिद्वंदी को हराने के लिए अपने दर्द पर काबू पाता है और अंत में टूर्नामेंट की जीत जाता है और अपनी पत्नी के साथ फिर से सुल्तान पुरस्कार राशि का उपयोग करके एक ब्लड बैंक की खोलता है और अरफा कुश्ती शुरू करती है। कुछ साल बाद वह एक ही अच्छी को जन्म देती है, जिसे सुल्तान पहलवान के रूप में प्रशिक्षित करना शुरू कर देता है। इस परियोजना की घोषणा पहले जून 2015 में यूट्यूब पर जारी टीजर के साथ की गई थी। खान फिल्म में हरियाणा के एक ही पहलवान की भूमिका निभाते नजर आएंगे। फिल्म की तैयारी के लिए खान ने लायनल की स्टोर के मार्गदर्शन में कुश्ती प्रशिक्षण लिया। अक्टूबर 2015 में अमेरिकी की अभिनेता के सिल्वेस्टर के स्टेलोन फिल्म के खान के ऑन स्क्रीन कोच के रूप में कास्ट किए जाने की खबरें थी। हालांकि फिल्म की कार्यकारी की निर्माता राजा मुखर्जी ने साफ किया कि स्टेलोन की फिल्म में अभिनय करेंगे। बाद में संजय की दत्त को खान के आग्रह के अनुसार कोच की भूमिका निभाने की अफवाह उड़ाई गई। हालांकि बाद में खान ने बताया कि उन्होंने कभी भी दत्त की भूमिका के लिए आदित्य चोपड़ा पर जोर नहीं दिया। दिसंबर 2015 में रणदीप ने हुड्डा को बाद में फिल्म में खान को कोच की भूमिका निभाने के लिए साइन किया। काई पो चे की अमित शान की कथित तौर पर प्रसिद्धि को युवा सुल्तान की भूमिका के लिए साइन किया गया था। हालांकि मार्च 2016 में उन्होंने पुष्टि की कि वह खान के छोटे भाई की भूमिका निभा रहे हैं। एमएम की फाइटर की टायरन वुडली को फिल्म में अन्य सेनानियों के साथ खान के साथ साइन किया गया है। जनवरी 2016 में अनुष्का शर्मा के खान के साथ महिला प्रधान भूमिका निभाने के लिए साइन किया गया था। एक पहलवान के रूप में अपनी भूमिका के लिए शर्मा ने फिल्म के लिए कुश्ती की शिक्षा ली। फरवरी 2016 में बस्को किसिंजर को फिल्म के कोरियोग्राफर के रूप में साइन किया गया था, वैभवी मर्चेंट की जगह जिन्होंने व्यक्तिगत की प्रतिबद्धताओं के कारण फिल्म छोड़ दी थी। फिल्म का प्री प्रोडक्शन अक्टूबर 2015 में शुरू हुआ, जहां खान ने फिल्म में अपने चरित्र की एक तस्वीर फेसबुक पर पोस्ट की। फिल्म को मुख्य फोटोग्राफी दिसंबर 2015 में एनडी के स्टूडियो कर्जत की और डेब्यू जेडब्ल्यू की मैरियट की मुंबई में शुरू हुई, जहां फिल्म का पहला शेड्यूल फिल्माया गया था। पहला शेड्यूल का फिल्मांकन दिसंबर 2015 के अंत में पूरा किया गया था। दूसरा शेड्यूल का फिल्मांकन 2016 जनवरी 2016 में शुरू किया गया था, जहां खान ने एक्शन दृश्यों के लिए फिल्माया गया था। मार्च 2016 की शुरुआत में एक गाना गया फिल्माया गया था, जिसे फराह खान ने कोरियोग्राफर किया था। कथित तौर पर खान और शर्मा के बीच की एक्शन की सीक्वेंस फिल्माया गया था। फिल्म के कुछ सीक्वेंस में दिल्ली की 360 साल पुरानी जामा मस्जिद होगी। अप्रैल 2016 के अंत में मुख्य अभिनेता सलमान खान को उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरपुर नगर में शूटिंग के एक हिस्से के रूप में स्कूटर की सवारी करते देखा गया था। फिल्म ने अपने पहले ही तीन दिनों में लगभग दो से छः करोड़ की कमाई की। ऐसा करने वाली यह पहली भारतीय फिल्म बन गई। इसने अपने विस्तारित पाँच दिवसीय शुरुआत की सप्ताह से लगभग 328 करोड़ की कमाई की। 3 अगस्त 2016 तक फिल्म ने भारत में 416 करोड़ रुपये और विदेशों में 24 करोड़ 24 मिलियन की डॉलर की कमाई की। अब तक की चौथी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म बन गई। चीन में रिलीज होने से पहले फिल्म दुनिया भर में कमाई पाँच सौ उनासी पच्चीस करोड़ थी, जिसमें भारत में चार सौ इक्कीस पच्चीस करोड़ और विदेशों में एक सौ अंठावन करोड़ शामिल है। 9 दिसंबर 2018 तक चीन में रिलीज के बाद फिल्म ने दुनिया भर में छः सौ तेईस की तैंतीस करोड़ मिलियन की कमाई की है। सुल्तान ने अग्रिम की बुकिंग के लिए एक ही नया रिकॉर्ड बनाया। अपनी रिलीज के दिन सुल्तान को औसतन के सत्तर दर्शक मिले और लगभग की छत्तीस चौवन करोड़ की कमाई की। अपने दूसरे सप्ताह के अंत तक फिल्म ने अनुमानित की दो सौ अठहत्तर करोड़ की कमाई कर ली थी। इसका अंतिम घरेलू सकल की चार सौ इक्कीस पच्चीस करोड़ था। 24 जुलाई 2016 तक फिल्म ने संयुक्त राज्य और कनाडा में अनुमानित उनचालीस सौ उनसठ करोड़, संयुक्त अरब अमीरात और खाड़ी सहयोग की परिषद में बावन से चौरानवे करोड़ की, यूनाइटेड की किंगडम में चौदह से सात करोड़ की, ऑस्ट्रेलिया में छः से पैंसठ करोड़ तीस करोड़ का संग्रह किया था। पाकिस्तान और नए क्षेत्रों में तीस करोड़, यूनाइटेड की किंगडम में यह मिलियन से अधिक के साथ खुला और वर्ष के अंत तक सकल अठारह मिलियन हो गई, जिससे यह 2016 की यूके की दूसरी सबसे अधिक कमाई करने वाली विदेशी भाषा की फिल्म बन गई। दंगल के नीचे की जुलाई 2016 तक फिल्म ने न्यूजीलैंड में दो सौ तिरानवे करोड़ और मलेशिया में एक सौ नौ करोड़ का संग्रह किया था। 10 जुलाई 2016 तक फिल्म ने जर्मनी में 33 लाख रुपए कमाए थे। तीसरी सप्ताह के अंत में सुल्तान की कुल विदेशी कमाई लगभग की बाईस से सत्तावन मिलियन डॉलर की एक सौ इक्यावन की दो करोड़ थी। 3 अगस्त 2016 तक सुल्तान विदेशों में चौबीस से दो मिलियन डॉलर की एक सौ इकसठ करोड़ की कमाई की थी, जिससे यह विदेशी बाजारों में छठी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म बन गई। इसकी चीन में रिलीज से पहले इसकी विदेशी कमाई की 180 करोड़ थी। चीन में जहां फिल्म 31 अगस्त 2018 को रिलीज हुई, फिल्म ने 16 दिसंबर 2018 तक चौवन मिलियन अमेरिकी की डॉलर की कमाई की। 9 दिसंबर 2018 को समाप्त की समाप्त के दौरान की साप्ताहिक की चीन बॉक्स ऑफिस की चार्ट पर फिल्म में सातवें नंबर पर पहुंच गई। 9 दिसंबर 2018 तक फिल्म ने विदेशों में मिलियन की कमाई की है। इस फिल्म पर आधारित एक आधारित के गेम की निन्यानवे गेमर्स की द्वारा की मोबाइल की मोबाइल फ़ोन के लिए जारी किया गया। छह जुलाई 2016 को फ़िल्म की डिजिटल की कॉपी डार्कनेट में उपलब्ध होने की सूचना मिली थी। इस बात की पुष्टि करते हुए कि निर्माताओं के द्वारा सीबीएफसी की बोर्ड को समीक्षा के लिए भेजे गए नमूने से प्रतिलिपि बनाई गई थी, लीक की जांच कर रहे हैं। साइबर अपराध की विशेषज्ञों ने कहा कि रिसुआ की पुष्टि हो गई है, फिल्म की प्रति की डार्कनेट पर उपलब्ध है और जल्द ही यह योग्य टोरेंट पर उपलब्ध है। हालांकि फिल्म की निर्माता यश राज फिल्म ने इस तरह के विकास से इनकार किया कि एक निजी अन्वेषक की किसलय की चौधरी ने दावा किया। दो घंटे छत्तीस मिनट लंबी फिल्म की उपलब्ध थी और उसकी उसी का स्क्रीनशॉट में टूटे के साथ साझा किया। उन्होंने कहा, मंगलवार शाम से कई वेबसाइटों को अवरुद्ध कर दिया गया है और लिंक तुरंत हटा दिया गया था कि उन्होंने कहा। सलमान खान की पटकथा के लेखक की सलीम खान और उनकी पहली पत्नी सुशीला चरक से सबसे बड़े बेटे हैं, जिन्होंने सलमा नाम का अपनाया था। 27 दिसंबर उन्नीस सौ पैंसठ को एक मुस्लिम पिता और हिंदू मां के घर जन्म खान का पालन पोषण दोनों धर्मों में हुआ। उन्नीस सौ अस्सी में जब सलमा और सलीम का तलाक हो गया और उनके पिता ने अभिनेत्री हेलेन से शादी कर ली। तलाक हो गया और उनके पिता की पिता ने अभिनेत्री हेलेन से शादी कर ली तो उनके पिता के साथ बच्चों की संबंध शत्रुतापूर्ण हो गए और विदेशों में और वर्षों के बाद ही ठीक हुए। सलमान खान के दादा दादी अलाकोई की पश्तून थे, अफगानिस्तान से, जो अठारह वर्ष के दशक के मध्य में इंदौर राज्य इंदौर की रेडी रेजिडेंसी की अब मध्य प्रदेश में ब्रिटिश भारत में आकर बस गए थे। हालांकि अब जसीम खान ने अभिनेता की अपने जीवन में कहा है कि उनके पूर्वज ब्रिटिश की भारत की वर्तमान खैबर की पख्तूनख्वा की पाकिस्तान के उत्तर पश्चिम की सीमा प्रांत की स्वाति घाटी में मलकंद के यूसुफजई की पश्तून की अकुजई की उप जनजाति के थे। उनके दादा अब्दुल रशीद खान इंदौर राज्य के उप महानिरीक्षक थे, जिन्हें होलकर काल की दिलेर जंग की पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। खान की मां की एक गृहिणी है, जिनके पिता बलदेव सिंह चरक की एक डोगरा की राजपूत जम्मू और कश्मीर के जम्मू से आते हैं और उनकी मराठी मां महाराष्ट्र आती है। खान की हिंदी और अंग्रेजी के अलावा मराठी भी बोल सकते हैं। उनके दो भाई हैं अरबाज खान और सोहेल खान और दो बहनें अलवीरा खान अभिनेत्री हो, जिनकी शादी अभिनेता निर्देशक की अतुल की अग्निहोत्री और एक ही दर्जन बहन की अप्रिता से हुई है। सलमान ने अपनी स्कूली शिक्षा की मुंबई के ब्रांड का एक सेट के स्टेनिस्लास की हाई स्कूल में पूरी की, जैसा कि उनके छोटे भाइयों की अरबाज और सोहेल ने किया था। इससे पहले कि उन्होंने अपने छोटे भाई अरबाज के साथ कुछ वर्षों तक ग्वालियर के सिंधिया स्कूल में पढ़ाई की, जिन्होंने मुंबई के सेंट के जेवियर्स के कॉलेज में पढ़ाई की लेकिन पढ़ाई छोड़ दी थी। उन्नीस सौ उनासी तिरानवे प्रापान और सफलता के खान ने अपनी अभिनय की शुरुआत की उन्नीस सौ अट्ठासी की फिल्म बीवी हो तो ऐसी से की, जिसे में उन्होंने एक सहायक की भूमिका निभाई। उन्होंने सूरज आर बड़जात्या की रोमांटिक पारिवारिक ड्रामा मैंने प्यार किया उन्नीस सौ उनासी में प्रमुख की भूमिका निभाई, जो उस समय सबसे अधिक कमाई करने वाली भारतीय फिल्मों में से एक बन गई। इसने उन्हें उसी समारोह में सर्वश्रेष्ठ पुरुष की प्रापण के लिए नामांकन के साथ साथ फिल्मफेयर की सर्वश्रेष्ठ की अभिनेता के लिए अपना पहला नामांकन अर्जित किया। बाद वाले को बड़जात्या को सम्मानित किया। मैंने प्यार किया को अंग्रेजी में हेवन लव की क्लस स्पेनिश में तो अम्मो और तेलुगु में प्रमुख पावरालू के रूप में डब किया गया था। उन्नीस सौ नब्बे में खान की अभिनीत एक फिल्म की रिलीज हुई, बागी बॉक्स ऑफिस पर सफल रही। इसके बाद उन्नीस सौ इक्यानवे में तीन सामान्य रूप से सफल फिल्में रही, पत्थर के फूल, सनम बेवफा और कुर्बानी। उसी वर्ष खान ने संजय दत्त और माधुरी दीक्षित के साथ रोमांटिक ड्रामा साजन में सह कलाकार के रूप में काम किया। उन्नीस सौ चौरानवे में खान राजकुमार संतोषी की अंदाज अपना अपना में आमिर खान के साथ सह कलाकार दिखाई दिए। रिलीज के समय फिल्म बॉक्स ऑफिस पर असफल रही, लेकिन पिछले कुछ वर्षों में इसने एक परत का दर्जा हासिल कर लिया है कि बाद में वर्ष में उन्होंने निर्देशन की सूरज बड़जात्या के साथ रोमांस हम आपके हैं कौन में सहयोग किया। सह कलाकार की माधुरी दीक्षित उन्नीस सौ पंचानवे की पुरस्कार सत्रह के दौरान फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ फिल्म के निर्देशन के अभिनेत्री के लिए तीन फिल्मफेयर पुरस्कार जीतने। इसने वर्ष की सबसे लोकप्रिय फिल्म होने का राष्ट्रीय पुरस्कार भी जीता। दुनिया भर में दो मिलियन की दो मिलियन से अधिक की कमाई करने वाली यह फिल्म उस साल की सबसे बड़ी बॉलीवुड हिट और उस समय तक की सबसे अधिक कमाई करने वाली भारतीय फिल्म बन गई। यह बॉक्स ऑफिस की इंडिया की हिंदी सिनेमा में अब तक की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर की सूची में से एक है। 2006 में बॉक्स ऑफिस की इंडिया के अनुसार यह अब तक की चौथी सबसे अधिक कमाई करने वाली बॉलीवुड फिल्म थी।
उन्नीस सौ पंचानवे में उन्होंने राकेश रोशन के करण अर्जुन में शाहरुख खान के साथ अभिनय किया। दोनों ने भाइयों की भूमिका निभाई जो परिवार की शत्रुओं के द्वारा मारे जाने के बाद पुनर्जन्म लेते हैं। करण के रूप में उनकी भूमिका ने उन्हें उन्नीस सौ पंचानवे फिल्म फेयर और अभिनेता की पुरस्कार के लिए नामांकित किया गया। उन्नीस सौ छियानवे में खान ने संजय लीला भंसाली के निर्देशन में बनी पहली फिल्म खामोशी द म्यूजिकल में अभिनय किया। वह भी दिखाई दिए और राज कंवर के एक्शन ने जीत को हिट कर दिया। उन्नीस सौ संतानवे में उनकी दो रिलीज हुई, जुड़वा और औजार। पहली डेविड धवन के द्वारा निर्देशित एक कॉमेडी थी जिसमें उन्होंने जन्म के समय अलग हुआ जुड़वा बच्चों की दोहरी भूमिका निभाई। खान ने उन्नीस सौ अंठानवे में पांच अलग अलग फिल्मों में काम किया। उनकी पहली release romantic comedy film Pyaar Kiya Toh Darna Kya थी, जो काजोल के साथ थी, जो उस साल की सबसे बड़ी व्यावसायिक सफलताओं में से एक थी। इसके बाद मध्यम रूप से सफल नाटक की जब प्यार किया तो किससे होता है आया, जिसमें खान ने एक ऐसे युवक की भूमिका निभाई जिसने अपने बेटे होने का दावा करने वाले एक बच्चे को अपनी हिरासत में लेना होता है। फिल्म में खान के प्रदर्शन ने अनुकूल आलोचनात्मक की समीक्षा अर्जित की। उन्होंने करण जौहर के निर्देशन में बनी पहली फिल्म कुछ कुछ होता है मैं एक विस्तारित की कैमियो भी किया, जिसके लिए उन्होंने सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता की श्रेणी के तहत दूसरा फिल्मफेयर पुरस्कार अर्जित किया। उन्नीस सौ निन्यानवे में खान ने तीन फिल्मों में अभिनय किया, हम साथ साथ हैं, बीवी नंबर एक और हम दिल दे चुके सनम में ऐश्वर्या राय और अजय देवगन के साथ, जिसने उन्हें फिल्मफेयर पुरस्कार में एक सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का नामांकन दिलाया। फिल्म में उनकी प्रदर्शन की अनुकूल समीक्षा की गई, जिसमें रेडिट की शर्मिला की टेलीकॉम ने कहा, सलमान प्यारे हैं, वह नाटकीय दृश्यों में हैम करते हैं, लेकिन कॉमेडी और उन रोमांटिक दृश्यों को करने में बहुत सहज दिखते हैं। दो हज़ार बीस में खान ने चोरी चोरी चुपके चुपके में दिखाई दिए, जिसने सरोगेट बच्चे के जन्म के मूल्य को संबोधित किया। इसमें खान ने एक अमीर की उद्योगपति की भूमिका निभाई जो अपनी पत्नी के बांझ होने के बाद एक सरोगेट मां को काम पर रखता था। रेडिट की सुकन्या वर्मा ने लिखा है कि फिल्म में एक बेतुकी कहानी थी, लेकिन साथ ही कलाकारों का सहज प्रदर्शन भी था, जिससे इसके अन्य दोषों को काम में काम करने की मदद मिली। दो हज़ार दो में उन्होंने हम तुम्हारे हैं सनम में अभिनय किया। तेरे नाम 2003 के लिए तरण आदर्श ने उनके बारे में कहा, सलमान खान एक ऐसी भूमिका में असाधारण है जो उन्हें टी के लिए फिट बैठता है। वह उन दृश्यों में आग लगाती है जो बेचैनी की मांग करती है, लेकिन कठिन बाहरी के नीचे एक कमजोर व्यक्ति होता है और यह पहलू अंदर होता है, विशेष रूप से कि बाद के रीलों में सामने आता है। उनकी भावनात्मक की विस्फोट शानदार है। निर्देशन की सतीश की कौशिक ने फिल्म के खान के काम में खाम को खान को काम को मजबूत मानते हुए कहा, सलमान ने फिल्म में शानदार प्रदर्शन किया है। उन्होंने एक ग्रहण की अपारगता की प्रदर्शन किया है। मेरा मानना है कि यह सलमान खान की करियर का अब तक का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन है। उन्होंने मुझसे शादी करोगी 2004 और नो एंट्री 2005 जैसी कॉमेडी के साथ अपना करियर जारी रखा। खान ने 2007 की शुरुआत सलमाए एवं की इश्क फिल्म से की थी। वह हॉलीवुड की फिल्म मैरी गोल्ड में अमेरिकी अभिनेत्री की अली लटर के साथ दिखाई दिए। फिल्म ने एक ही भारतीय पुरुष और एक ही अमेरिकी महिला प्रेम कहानी को बताया। खान ने 2009 के दौरान की ग्रेम शो के दम के दूसरे सीजन को मेजबानी की। बेज एशिया यूके की 2008 की एक रिपोर्टर के अनुसार शो ने सोनी के एंटरटेनमेंट टेलीविज़न के लिए भारतीय टेलीविज़न की रेटिंग में अपना तीसरा स्थान हासिल करने के लिए सप्राप्त लक्ष्य की रेटिंग की अंक की टीआरपी अर्जित की। 2009 की वर्तमान की व्यवसायिक की सफलता वह कोरियोग्राफर से निर्देशन में बने प्रभु देवा द्वारा की निर्देशित वांटेड में दिखाई दिए। फिल्म को आमतौर पर सकारात्मक समीक्षा मिली। बॉलीवुड की हंगामा के तरण आदर्श ने इसे पाँच में से चार स्टार रेटिंग दी। सलमान खान की स्टार पावर पर सवारी चाहता था। वह शहर में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता नहीं हो सकता, लेकिन वांटेड जैसी फिल्म में एक भूमिका में जो उनकी व्यक्तियों की बिस्तर की तरह लगता है, आप किसी और के बारे में नहीं सोच सकते जो इस भूमिका को फल फूल रहे। रेडिफ की राजा सेन ने 25 की रेटिंग दी और कहा, लेखन शौकिया और बकवास दोनों, जबकि गाने सादे गुण हैं। खान भले ही मजे कर रहे हो, लेकिन वांटेड जैसा फिल्म इस बात को रेखांकित करती है कि बॉलीवुड युवा की प्रमुख पुरुषों की एक नस्ल की कितनी बुरी तरह से ज़रूरत है और मौजूदा लोगों की किस तरह फिट होने वाली की भूमिकाओं की ज़रूरत है। वह उस वर्ष दो अन्य फिल्मों में मैं और मिसेज की खाना और लंदन की ड्रीम्स में दिखाई दिए। 2010 में खान की पहली रिलीज अनिल शर्मा की फिल्म वीर थी। अपनी अगली फिल्म दबंग में खान ने अप फिल्म में हास्य प्रभाव वाले एक निडर पुलिस वाले की भूमिका निभाई। इकोनॉमी की टाइम्स ने फिल्म को बेवकूफ़ और साजिश और विश्वसनीयता के मामले में पूर्ण असंगति होने के बावजूद अपनी व्यावसायिक सफलता के लिए उल्लेखनीय बताया। टाइम्स ने उद्योग को भी नोट किया कि लोकप्रियता ने लोकप्रियता को खान की उपस्थिति के लिए जिम्मेदार ठहराया, जिसमें कहा गया है कि वे सलमान खान के स्टार करिश्मे को इसके एक्शन का श्रेय देते हैं जो चुलबुले पांडे की अतिशयता की भविष्यवाणी की बेलगाम उत्साह और जोश के साथ करने में कामयाब रहे हैं। दबंग ने कई पुरस्कार जीते, जिसमें संपूर्ण की मनोरंजन प्रदान करने के वाले की सर्वश्रेष्ठ लोकप्रियता फिल्म का राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार शामिल है। बाद में इसे तमिल और तेलुगु में दोबारा बनाया गया। फिल्म का निर्माण उनके भाई अरबाज खान ने किया था। हिंदुस्तान टाइम्स के द्वारा यह बताया गया कि फिल्म पूरे देश में पूरे घर में खुल गया। खान को उनके प्रदर्शन के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए स्टार स्क्रीन अवार्ड और star of the year male के लिए स्टार डस्ट अवार्ड मिला। उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए उनके छठे फिल्म फेयर पुरस्कार के लिए भी नामांकित किया गया था कि अनुपमा चोपड़ा ने अपनी प्रदर्शन के बारे में लिखा, यह एक जीवन भर की भूमिका है जो सलमान खान के इसे ऐसे काटती है जैसे कोई भूखा आदमी दावत खा जाता है। वह पूरी तरह से उसमें रहता है, अकड़ता और लड़खड़ाता है और यहाँ तक कि खुद को धोखा भी देता है। खान की 2011 की पहली रिलीज रेडी थी। रेडी ने 2011 की दूसरी सबसे अधिक कमाई करने वाली बॉलीवुड फिल्म होने का रिकॉर्ड बनाया। वह अगली बार बॉडीगार्ड में दिखाई दिए, जो 2010 में इसी नाम का मलयालम फिल्म की रीमेक थी। फिल्म की समीक्षकों के द्वारा अच्छी तरह से प्राप्त नहीं हुई थी, हालांकि यह वर्ष की भारत की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनी। खान की 2012 की पहली रिलीज एक था टाइगर थी, जहां उन्होंने कैटरीना कैफ के साथ अभिनय किया और एक भारतीय जासूस के रूप में काम किया। फिल्म को समीक्षकों से मिली-जुली प्रतिक्रियाएं मिली और बॉक्स ऑफिस पर बेहद मजबूत संग्रह की शुरुआत हुई। यह फिल्म यशराज की फिल्म के साथ उनके पहले जुड़ाव को चिह्नित करती है। खान ने 2012 में अरबाज खान के निर्माण के तहत दबंग की अगली कड़ी दबंग दुई को रिलीज किया। दबंग दुई अंक की वित्तीय की स्तर पर 25 मिलियन के राजस्व के साथ एक बड़ी वित्तीय की सफलता के रूप में उभरा। एक साल के अंतराल के बाद खान की 2014 की पहली रिलीज जय हो थी, जिसमें उन्होंने डेजी शॉ के साथ अभिनय किया था। उनकी दूसरी रिलीज किक एक तेलुगु फिल्म की रीमेक है, जिसने रू एट पर भारत में दुई अरब क्लब। उन्होंने फिल्म का हैंगओवर गीत भी गाया।
खान के 2015 की पहली फिल्म बजरंगी भाईजान जो ईद पर रिलीज हुई थी को आलोचकों और जनता से प्रशंसा मिली और रिलीज होने पर बॉक्स ऑफिस के कई रिकॉर्ड तोड़ दिए। फिल्म ने अपने पहले सप्ताह में एक सौ चौरासी मिलियन अमेरिकी डॉलर की कमाई करते हुए पीके के पिछले रिकॉर्ड को पीछे छोड़ दिया। पीके के बाद 30 क्लब में प्रवेश करने वाली यह खान की पहली और दूसरी बॉलीवुड फिल्म थी। यह फिल्म वर्तमान में भारत और दुनिया भर में छः अरब से अधिक का संग्रह के साथ दूसरी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली बॉलीवुड फिल्म है। बजरंगी भाईजान ने अपनी रिलीज के 20 दिनों को भीतर 30 करोड़ को पार कर लिया और भारत में अब तक की दूसरी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई, जबकि उनकी दूसरी फिल्म प्रेम रतन धन पायो एक दिवाली रिलीज की आलोचकों और जनता से मिश्रित समीक्षा मिली और रिलीज के बाद बॉक्स ऑफिस पर कई रिकॉर्ड तोड़े। यह फिल्म की एक मिलियन से अधिक की कमाई करने वाली सलमान खान की लगातार नौवीं फिल्म बन गई। फिल्म ने अपने पहले सप्ताह में एक सौ तिहत्तर मिलियन की कमाई की। 25 नवंबर तक फिल्म ने दो से एक मिलियन का संग्रह किया। इसके साथ खान ने तीन बैंक टू की बैंक फिल्में देने वाले एकमात्र अभिनेता बन गए जिन्होंने घरेलू स्तर पर दो मिलियन से अधिक की कमाई की। वह भारत में ही वर्ष में मिलियन के से अधिक की घरेलू संग्रह वाले करने के संग्रह करने वाली एकमात्र अभिनेता बन गए। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। Dosto Aj ki is Video में हम बात करेंगे बॉलीवुड की सुपरस्टार सलमान खान की करियर की सबसे बड़ी मूवी जिसका नाम है सुल्तान। तो दोस्तों अगर आप भी सलमान खान की फ़ैन हो और अगर आप sultan movie को देखना चाहते हो और साथ ही साथ इस मूवी को बजटिंग बॉक्स ऑफिस कलेक्शन को जानना चाहते हो तो इस Video में अंत तक जरूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नाम भी ना भूलिएगा। सुल्तान अली अब्बास की जफर द्वारा की निर्देशित 2016 की भारतीय हिंदी भाषा की स्पोर्ट्स की ड्रामा फिल्म है। यश राज फिल्म बैनर तहत के आदित्य चोपड़ा द्वारा की निर्मित फिल्म में सलमान खान की अनुष्का शर्मा के साथ शीर्षक चरित्र के रूप में है। फिल्म की सुल्तान अली खान पर केंद्रित है, जो एक की काल्पनिक की पहल पहलवान और हरियाणा के पूर्व की कुश्ती चैंपियन हैं, जिनके सफल करियर ने उनके निजी जीवन में दरार पैदा कर दी है। फिल्म 6 जुलाई 2016 को दुनिया भर में रिलीज हुई थी। इसने दुनिया भर में छः से तीन तैंतीस करोड़ मिलियन की कमाई की है। यह और यह अब तक की दसवीं सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म है।
सुल्तान अली खान की एक ही मध्यम आयु वर्ग के स्थानीय की पहलवान और प्रो कुश्ती की चैंपियन है, जो हरियाणा के एक छोटे से शहर रेवाड़ी में एकांत जीवन जी रहे हैं। त्रि पटेल द्वारा की समर्थित एक निजी मिश्रित मार्शल आर्ट लीग के संस्थापक की आकाश की ओबेरॉय को उनके पिता द्वारा की सुल्तान की लोकप्रियता को बचाने के लिए भर्ती करने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। हरियाणा की यात्रा करने के बाद वह सुल्तान को भर्ती के प्रस्ताव देता है, जो स्पष्ट रूप से मना कर देता है और कहता है कि वह कुश्ती से पूरी तरह से सेवानिवृत्त हो गया है। अपनी सेवानिवृत्ति के पीछे के कारण पीछे के कारण की तलाश में आकाश सुल्तान के करीबी के दोस्त गोविंदा का सामना करता है, जो बताता है कि सुल्तान का करियर कैसे शुरू हुआ। 2008 में सुल्तान को राज्य स्तर की पहलवान और स्थानीय कुश्ती कोच की बेटी अरफा हुसैन से प्यार हो गया। हालांकि वह शुरू में उसके प्रति ठंडी होती है, लेकिन वह सुल्तान को एक ही दोस्त के रूप में स्वीकार करती है। जब वह दावा करता है कि वे प्रतिबंध हो तो वह उसका अपमान करती है और वह कहती है कि वह केवल एक अच्छी तरह से परिचित पहलवान से शादी करेगी। अपना सम्मान जीतने के लिए दृढ़ संकल्प सुल्तान खुद को गहन प्रशिक्षण के लिए समर्पित करता है। अंत का एक ही राज्य स्तरीय कुश्ती की टूर्नामेंट में जीतता है। साथ ही एक साथ अरफा भी दोनों शादी कर लेते हैं और विभिन्न अंतर्राष्ट्रीय खेलों में भारत का प्रतिनिधित्व करते हुए मान्यता की प्राप्त पहलवान बन जाते हैं। जब दोनों को अल्पता ओलंपिक के दल के लिए चुना जाता है तो अरफा को पता चलता है कि वह गर्भवती है। वह भारत के लिए ओलंपिक की स्वर्ण पदक जीतने के अपने बचपन के सपने को छोड़ देती है, जिसे सुल्तान तब पूरा करता है। उसे आश्चर्य होता है कि सुल्तान की उपलब्धि उसे घमंडी बना देती है और वह एक ही कार्यक्रम में एक ही रिपोर्टर को थप्पड़ मार देता है। वह तुर्की में स्वर्ण जीतने के लिए अरफा को उसकी नियत तरीके के करीब छोड़ देता है। लौटने पर उन्होंने पाया कि उनके नवजात बेटी की गंभीर की रक्ताल्पता के कारण मृत्यु हो गई थी। बच्चे के पास एक दुर्लभ ओ की रक्त प्रकार था, जो सुल्तान के समान था, जिसकी अनुपस्थिति ने बच्चे को दाता से वंचित कर दिया। गुस्से में अरफा सुल्तान को छोड़कर अपने पिता के साथ रहने का फैसला करती है। अपनी पति और अपनी पत्नी और बच्चे को खोने से उदास सुल्तान अपने बेटे के नाम का ब्लड बैंक खोलने के लिए धन जुटाता है। आज के समय में आकाश सुल्तान से वादा करता है कि टूर्नामेंट की सुपर पुरस्कार की राशि ब्लड बैंक की खोलने के उसके सपने को पूरा करेगी। सुल्तान भाग लेने के लिए सहमत हो जाता है और दिल्ली में प्रशिक्षण के लिए यात्रा करता है, जहां आकाश उसे एमएमए कोच को फतेह सिंह से मिलवाता है, जो शुरू में उसे मना कर देता है लेकिन उसके दृढ़ की संकल्प को देखने के बाद सहमत हो जाता है। दो महीने की प्रशिक्षण के बाद सुल्तान अपनी काया को वापस पा लेता है और सीखता है कि फ्रीस्टाइल में कुश्ती कैसे की जाती है। अपनी पहली लड़ाई में सुल्तान ने कैपोइरा शैली का उपयोग करके प्रतिद्वंदी को हरा दिया। वह जल्द ही मैचों की एक श्रृंखला जीतकर और इस प्रक्रिया में अरफा का समर्थन प्राप्त करेंगे, एक ही राष्ट्रव्यापी की सनसनी बन जाता है। प्रतिद्वंदी टायरन के वुडली के खिलाफ सेमीफाइनल और दौर के दौरान सुल्तान लड़ाई जीत जाता है, लेकिन गंभीर रूप से घायल हो जाता है और उसे अस्पताल में भर्ती होना पड़ता है। डॉक्टर आकाश को बताता है कि सुल्तान को दोबारा युद्ध नहीं करना चाहिए कि कहीं ऐसा ना हो कि उसके चोटें घातक हो जाए। अरफा वार्ड में आती है और उसे लड़ाई जारी रखने के लिए प्रेरित करती है। फाइनल मैच के दौरान सुल्तान अपने प्रतिद्वंदी को हराने के लिए अपने दर्द पर काबू पाता है और अंत में टूर्नामेंट की जीत जाता है और अपनी पत्नी के साथ फिर से सुल्तान पुरस्कार राशि का उपयोग करके एक ब्लड बैंक की खोलता है और अरफा कुश्ती शुरू करती है। कुछ साल बाद वह एक ही अच्छी को जन्म देती है, जिसे सुल्तान पहलवान के रूप में प्रशिक्षित करना शुरू कर देता है। इस परियोजना की घोषणा पहले जून 2015 में यूट्यूब पर जारी टीजर के साथ की गई थी। खान फिल्म में हरियाणा के एक ही पहलवान की भूमिका निभाते नजर आएंगे। फिल्म की तैयारी के लिए खान ने लायनल की स्टोर के मार्गदर्शन में कुश्ती प्रशिक्षण लिया। अक्टूबर 2015 में अमेरिकी की अभिनेता के सिल्वेस्टर के स्टेलोन फिल्म के खान के ऑन स्क्रीन कोच के रूप में कास्ट किए जाने की खबरें थी। हालांकि फिल्म की कार्यकारी की निर्माता राजा मुखर्जी ने साफ किया कि स्टेलोन की फिल्म में अभिनय करेंगे। बाद में संजय की दत्त को खान के आग्रह के अनुसार कोच की भूमिका निभाने की अफवाह उड़ाई गई। हालांकि बाद में खान ने बताया कि उन्होंने कभी भी दत्त की भूमिका के लिए आदित्य चोपड़ा पर जोर नहीं दिया। दिसंबर 2015 में रणदीप ने हुड्डा को बाद में फिल्म में खान को कोच की भूमिका निभाने के लिए साइन किया।
काई पो चे की अमित शान की कथित तौर पर प्रसिद्धि को युवा सुल्तान की भूमिका के लिए साइन किया गया था। हालाँकि मार्च 2016 में उन्होंने पुष्टि की कि वह खान के छोटे भाई की भूमिका निभा रहे हैं। एमएम के फाइटर की टायरन वुडली को फ़िल्म में अन्य सेनानियों के साथ खान के साथ साइन किया गया है। जनवरी 2016 में अनुष्का शर्मा के खान के साथ महिला प्रधान भूमिका निभाने के लिए साइन किया गया था। एक पहलवान के रूप में अपनी भूमिका के लिए शर्मा ने फ़िल्म के लिए कुश्ती की शिक्षा ली। फरवरी 2016 में बस्को किसिंजर को फ़िल्म के कोरियोग्राफर के रूप में साइन किया गया था। वैभवी मर्चेंट की जगह जिन्होंने व्यक्तिगत की प्रतिबद्धताओं के कारण फ़िल्म छोड़ दी थी। फ़िल्म का प्री प्रोडक्शन अक्टूबर 2015 में शुरू हुआ, जहां खान ने फ़िल्म में अपने चरित्र की एक तस्वीर फेसबुक पर पोस्ट की। फ़िल्म को मुख्य फोटोग्राफी दिसंबर 2015 में एनडी के स्टूडियो कर्जत की और डेब्यू जेडब्ल्यू की मैरियट की मुंबई में शुरू हुई, जहां फ़िल्म का पहला शेड्यूल फिल्माया गया था। पहला शेड्यूल का फिल्मांकन दिसंबर 2015 के अंत में पूरा किया गया था। दूसरा शेड्यूल का फिल्मांकन 2016 जनवरी 2016 में शुरू किया गया था, जहां खान ने एक्शन दृश्यों के लिए फिल्माया गया था। मार्च 2016 की शुरुआत में एक गाना गया फिल्माया गया था, जिसे फराह खान ने कोरियोग्राफर किया था। कथित तौर पर खान और शर्मा के बीच की एक्शन की सीक्वेंस फिल्माया गया था। फ़िल्म के कुछ सीक्वेंस में दिल्ली की 360 साल पुरानी जामा मस्जिद होगी। अप्रैल 2016 के अंत में मुख्य अभिनेता सलमान खान को उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरपुर नगर में शूटिंग के एक हिस्से के रूप में स्कूटर की सवारी करते देखा गया था। फ़िल्म ने अपने पहले ही तीन दिनों में लगभग दो से छः करोड़ की कमाई की। ऐसा करने वाली यह पहली भारतीय फ़िल्म बन गई। इसने अपनी विस्तारित पाँच दिवसीय शुरुआत की सप्ताह से लगभग 328 करोड़ की कमाई की। तीन अगस्त 2016 तक फ़िल्म ने भारत में 416 करोड़ रुपये और विदेशों में 24 करोड़ 24 मिलियन की डॉलर की कमाई की। अब तक की चौथी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फ़िल्म बन गई। चीन में रिलीज़ होने से पहले फ़िल्म दुनिया भर में कमाई पाँच सौ उनासी पच्चीस करोड़ थी, जिसमें भारत में चार सौ इक्कीस पच्चीस करोड़ और विदेशों में एक सौ अंठावन करोड़ शामिल है।
9 दिसंबर 2018 तक चीन में रिलीज के बाद फिल्म ने दुनिया भर में छः सौ तेईस की तैंतीस करोड़ मिलियन की कमाई की है। सुल्तान ने अग्रिम की बुकिंग के लिए एक ही नया रिकॉर्ड बनाया। अपनी रिलीज के दिन सुल्तान को औसतन के सत्तर दर्शक मिले और लगभग की छत्तीस चौवन करोड़ की कमाई की। अपने दूसरे सप्ताह के अंत तक फिल्म ने अनुमानित की दो सौ अठहत्तर करोड़ की कमाई कर ली थी। इसका अंतिम घरेलू सकल की चार सौ इक्कीस पच्चीस करोड़ था। 24 जुलाई 2016 तक फिल्म ने संयुक्त राज्य और कनाडा में अनुमानित उनचालीस सौ उनसठ करोड़, संयुक्त अरब अमीरात और खाड़ी सहयोग की परिषद में बावन से चौरानवे करोड़ की, यूनाइटेड की किंगडम में चौदह से सात करोड़ की, ऑस्ट्रेलिया में छः से पैंसठ करोड़ तीस करोड़ का संग्रह किया था। पाकिस्तान और नए क्षेत्रों में तीस करोड़, यूनाइटेड की किंगडम में यह मिलियन से अधिक के साथ खुला और वर्ष के अंत तक सकल अठारह मिलियन हो गई, जिससे यह 2016 की यूके की दूसरी सबसे अधिक कमाई करने वाली विदेशी भाषा की फिल्म बन गई। दंगल के नीचे की जुलाई 2016 तक फिल्म ने न्यूजीलैंड में दो सौ तिरानवे करोड़ और मलेशिया में एक सौ नौ करोड़ का संग्रह किया था। 10 जुलाई 2016 तक फिल्म ने जर्मनी में 33 लाख रुपए कमाए थे। तीसरी सप्ताह के अंत में सुल्तान की कुल विदेशी कमाई लगभग की बाईस से सत्तावन मिलियन डॉलर की एक सौ इक्यावन की दो करोड़ थी। तीन अगस्त 2016 तक सुल्तान विदेशों में चौबीस से दो मिलियन डॉलर की एक सौ इकसठ करोड़ की कमाई की थी, जिससे यह विदेशी बाजारों में छठी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म बन गई। इसकी चीन में रिलीज से पहले इसकी विदेशी कमाई की 180 करोड़ थी। चीन में जहां फिल्म 31 अगस्त 2018 को रिलीज हुई, फिल्म ने 16 दिसंबर 2018 तक चौवन मिलियन अमेरिकी की डॉलर की कमाई की। 9 दिसंबर 2018 को समाप्त की समाप्त के दौरान की साप्ताहिक की चीन बॉक्स ऑफिस की चार्ट पर फिल्म में सातवें नंबर पर पहुंच गई। 9 दिसंबर 2018 तक फिल्म ने विदेशों में मिलियन की कमाई की है। इस फिल्म पर आधारित एक आधारित के गेम की निन्यानवे गेमर्स की द्वारा की मोबाइल की मोबाइल फ़ोन के लिए जारी किया गया। 6 जुलाई 2016 को फिल्म की डिजिटल की कॉपी डार्कनेट में उपलब्ध होने की सूचना मिली थी। इस बात की पुष्टि करते हुए कि निर्माताओं की द्वारा सीबीएफसी की बोर्ड को समीक्षा के लिए भेजे गए नमूने से प्रतिलिपि बनाई गई थी, लीक की जांच कर रहे हैं। साइबर अपराध की विशेषज्ञों ने कहा कि रिसुआ की पुष्टि हो गई है, फिल्म की प्रति की डार्कनेट पर उपलब्ध है और जल्द ही यह योग्य टोरेंट पर उपलब्ध है। हालांकि फिल्म की निर्माता यश राज फिल्म ने।
इस तरह के विकास से इनकार किया कि एक निजी अन्वेषक की किसलय की चौधरी ने दावा किया। दो घंटे छत्तीस मिनट लंबी फ़िल्म की उपलब्ध थे और उसकी उसी का स्क्रीनशॉट में टूटे के साथ साझा किया। उन्होंने कहा, मंगलवार शाम से कई वेबसाइटों को अवरुद्ध कर दिया गया है और लिंक की तुरंत हटा दिया गया था कि उन्होंने कहा। सलमान खान की पटकथा के लेखक के सलीम खान और उनकी पहली पत्नी सुशीला चरक से सबसे बड़े बेटे हैं, जिन्होंने सलमा नाम का अपनाया था। 27 दिसंबर उन्नीस सौ पैंसठ को एक मुस्लिम पिता और हिंदू मां के घर जन्म खान का पालन पोषण दोनों धर्मों में हुआ। उन्नीस सौ अस्सी में जब सलमा और सलीम का तलाक हो गया और उनके पिता ने अभिनेत्री हेलेन से शादी कर ली। तलाक हो गया और उनके पिता की पिता ने अभिनेत्री हेलेन से शादी कर ली तो उनके पिता के साथ बच्चों की संबंध शत्रुतापूर्ण हो गए और विदेशों में और वर्षों के बाद ही ठीक हुए। सलमान खान के दादा दादी अलाकोई की पश्तून थे। अफ़गानिस्तान से, जो अठारह वर्ष के दशक के मध्य में इंदौर राज्य इंदौर की रेडी रेजी की डेंस की अब मध्य प्रदेश में ब्रिटिश भारत में आकार बस गए थे। हालाँकि अब जसीम खान ने अभिनेता की अपने जीवन में कहा है कि उनके पूर्वज ब्रिटिश की भारत की वर्तमान खैबर की पख्तूनख्वा की पाकिस्तान के उत्तर पश्चिम की सीमा प्रांत की स्वाति घाटी में मलकंद के यूसुफजई की पश्तून की अकुजई की उप जनजाति के थे। उनके दादा अब्दुल रशीद खान इंदौर राज्य के उप महानिरीक्षक थे, जिन्हें होलकर काल की दिलेर जंग की पुरस्कार के सम्मानित किया गया था। खान की मां की एक गृहिणी है, जिनके पिता बलदेव सिंह चरक की एक डोगरा की राजपूत जम्मू और कश्मीर के जम्मू से आते हैं और उनकी मराठी मां महाराष्ट्री आती है। खान की हिंदी और अंग्रेज़ी के अलावा मराठी भी बोल सकते हैं। उनके दो भाई हैं, अरबाज खान और सोहेल खान, और दो बहनें अलवीरा खान अभिनेत्री हो, जिनकी शादी अभिनेता निर्देशक की अतुल की अग्निहोत्री और एक ही दर्शक बहन की अप्रीता से हुई है। सलमान ने अपनी स्कूली शिक्षा की मुंबई के ब्रांड का एक सेठ के स्टेनिसलास की हाई स्कूल में पूरी की, जैसा कि उनके छोटे भाइयों की अरबाज और सोहेल ने किया था। इससे पहले कि उन्होंने अपने छोटे भाई अरबाज के साथ कुछ वर्षों तक ग्वालियर के सिंधिया स्कूल में पढ़ाई की, जिन्होंने मुंबई के सेंट के जेवियर्स के कॉलेज में पढ़ाई की, लेकिन पढ़ाई छोड़ दी थी। उन्नीस सौ उनासी तिरानवे प्रापान और सफलता के खान ने अपनी अभिनय की शुरुआत की। उन्नीस सौ अट्ठासी की फ़िल्म बीवी हो तो ऐसी से की, जिसे में उन्होंने एक की सहायक की भूमिका निभाई। उन्होंने सूरज आर बड़जात्या की रोमांटिक पारिवारिक ड्रामा मैंने प्यार किया उन्नीस सौ उनासी में प्रमुख की भूमिका निभाई, जो उस समय सबसे अधिक कमाई करने वाली भारतीय फ़िल्मों में से एक बन गई। इसने उन्हें उसी समारोह में सर्वश्रेष्ठ पुरुष की प्रपान के लिए नामांकन के साथ साथ फिल्मफेयर की सर्वश्रेष्ठ की अभिनेता के लिए अपना पहला नामांकन अर्जित किया। बाद वाले को बड़जात्या को सम्मानित किया। मैंने प्यार किया को अंग्रेज़ी में हेवन लव की क्लस स्पेनिश में तो अमो और तेलुगु में प्रमुख पावरालू के रूप में डब किया गया था। उन्नीस सौ नब्बे में खान की अभिनीत एक फ़िल्म की रिलीज़ हुई, बागी बॉक्स ऑफ़िस पर सफल रही। इसके बाद उन्नीस सौ इक्यानवे में तीन सामान्य रूप से सफल फ़िल्में रही, पत्थर के फूल, सनम बेवफा और कुर्बानी। उसी वर्ष खान ने संजय दत्त और माधुरी दीक्षित के साथ रोमांटिक ड्रामा साजन में सह कलाकार के रूप में काम किया। उन्नीस सौ चौरानवे में खान राजकुमार संतोषी की अंदाज अपना अपना में आमिर खान के साथ सह कलाकार दिखाई दिए। रिलीज़ के समय फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर असफल रही, लेकिन पिछले कुछ वर्षों में इसने एक परत का दर्जा हासिल कर लिया है कि बाद में वर्ष में उन्होंने निर्देशन की सूरज बड़जात्या के साथ रोमांस हम आपके हैं कौन में सहयोग किया। सह कलाकार की माधुरी दीक्षित उन्नीस सौ पंचानवे की पुरस्कार सत्रह के दौरान फ़िल्म ने सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म के निर्देशन के अभिनेत्री के लिए तीन फिल्मफेयर पुरस्कार जीतने। इसने वर्ष की सबसे लोकप्रिय फ़िल्म होने का राष्ट्रीय पुरस्कार भी जीता। दुनिया भर में दो मिलियन की दो मिलियन से अधिक की कमाई करने वाली यह फ़िल्म उस साल की सबसे बड़ी बॉलीवुड हिट और उस समय तक की सबसे अधिक कमाई करने वाली भारतीय फ़िल्म बन गई। यह बॉक्स ऑफ़िस की इंडिया की हिंदी सिनेमा में अब तक की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर की सूची में से एक है। 2006 में बॉक्स ऑफ़िस की इंडिया के अनुसार यह अब तक की चौथी सबसे अधिक कमाई करने वाली बॉलीवुड फ़िल्म थी। उन्नीस सौ पंचानवे में उन्होंने राकेश रोशन के करण अर्जुन में शाहरुख खान के साथ अभिनय किया। दोनों ने भाइयों की भूमिका निभाई जो परिवार की शत्रुओं के द्वारा मारे जाने के बाद पुनर्जन्म लेते हैं। करण के रूप में उनकी भूमिका ने उन्हें उन्नीस सौ पंचानवे फिल्मफेयर और अभिनेता की पुरस्कार के लिए नामांकित किया गया। उन्नीस सौ छियानवे में खान ने संजय लीला भंसाली की निर्देशन में बनी पहली फ़िल्म खामोशी द म्यूजिकल में अभिनय किया। वह भी दिखाई दिए और राज कंवर के एक्शन ने जीत को हिट कर दिया। उन्नीस सौ संतानवे में उनकी दो रिलीज़ हुई, जुड़वा और औज़ार। पहली डेविड धवन के द्वारा निर्देशित एक कॉमेडी थी जिसमें उन्होंने जन्म के समय अलग हुआ जुड़वा बच्चों की दोहरी भूमिका निभाई। खान ने उन्नीस सौ में पाँच अलग अलग फ़िल्मों में काम किया। उनकी पहली रिलीज़ रोमांटिक कॉमेडी फ़िल्म प्यार किया तो डरना क्या थी, जो काजोल के साथ थी, जो उस साल की सबसे बड़ी व्यावसायिक की सफलताओं में से एक थी। इसके बाद मध्यम रूप से सफल नाटक की जब प्यार किया तो किससे होता है आया, जिसमें खान ने एक ऐसे युवक की भूमिका निभाई जिसने अपने बेटे होने का दावा करने वाले एक बच्चे को अपनी हिरासत में लेना होता है। फ़िल्म में खान के प्रदर्शन ने अनुकूल आलोचनात्मक की समीक्षा अर्जित की। उन्होंने करण जौहर के निर्देशन में बनी पहली फ़िल्म कुछ कुछ होता है मैं एक विस्तारित की कैमियो भी किया, जिसके लिए उन्होंने सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता की श्रेणी के तहत दूसरा फिल्मफेयर पुरस्कार अर्जित किया। उन्नीस सौ निन्यानवे में खान ने तीन फ़िल्मों में अभिनय किया, हम साथ साथ हैं, बीवी नंबर एक और हम दिल दे चुके सनम में ऐश्वर्या राय और अजय देवगन के साथ, जिसने उन्हें फिल्मफेयर पुरस्कार में एक सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का नामांकन दिलाया। फ़िल्म में उनकी प्रदर्शन की अनुकूल समीक्षा की गई, जिसमें रेडिट की शर्मिला की टेलीकॉम ने कहा, सलमान प्यारे हैं, वह नाटकीय दृश्यों में हैम करते हैं, लेकिन कॉमेडी और उन रोमांटिक दृश्यों को करने में बहुत सहज दिखते हैं। दो हज़ार बीस में खान ने चोरी चोरी चुपके चुपके में दिखाई दिए, जिसने सरोगेट बच्चे के जन्म के मूल्य को संबोधित किया। इसमें खान ने एक अमीर की उद्योगपति की भूमिका निभाई जो अपनी पत्नी के बांझ होने के बाद एक सरोगेट मां को काम पर रखता था। रेडिट की सुकन्या वर्मा ने लिखा है कि फ़िल्म में एक बेतुकी कहानी थी, लेकिन साथ ही कलाकारों का सहज प्रदर्शन भी था, जिससे इसके अन्य दोषों को काम में काम करने की मदद मिली। 2002 में उन्होंने हम तुम्हारे हैं सनम में अभिनय किया। तेरे नाम 2003 के लिए तरण आदर्श ने उनके बारे में कहा, सलमान खान एक ऐसी भूमिका में असाधारण है जो उन्हें टी के लिए फिट बैठता है। वह उन दृश्यों में आग लगाती है जो बेचैनी की मांग करते हैं, लेकिन कठिन बाहरी के नीचे एक कमज़ोर व्यक्ति होता है और यह पहलू अंदर होता है, विशेष रूप से कि बाद के रीलों में सामने आता है। उनकी भावनात्मक की विस्फोट शानदार है। निर्देशन की सतीश की कौशिक ने फ़िल्म के खान के काम में खाम को खान को काम को मज़बूत मानते हुए कहा, सलमान ने फ़िल्म में शानदार प्रदर्शन किया है। उन्होंने एक ग्रहण की अपारगता की प्रदर्शन किया है। मेरा मानना है कि यह सलमान खान की करियर का अब तक का प्रदर्शन है। उन्होंने मुझसे शादी करोगी 2004 और नो एंट्री 2005 जैसी कॉमेडी के साथ अपना करियर जारी रखा। खान ने 2007 की शुरुआत सलमाए एम की इश्क फिल्म से की थी। वह हॉलीवुड की फिल्म मैरी गोल्ड में अमेरिकी अभिनेत्री की अली लटर के साथ दिखाई दिए। फिल्म ने एक ही भारतीय पुरुष और एक ही अमेरिकी महिला प्रेम कहानी को बताया। खान ने 2009 के दौरान की गेम शो के दम के दूसरे सीजन को मेजबानी की। बेज एशिया यूके की 2008 की एक रिपोर्टर के अनुसार शो ने सोनी के एंटरटेनमेंट टेलीविज़न के लिए भारतीय टेलीविज़न की रेटिंग में अपना तीसरा स्थान हासिल करने के लिए समर्पित लक्ष्य की रेटिंग की अंक की टीआरपी अर्जित की। 2009 की वर्तमान की व्यावसायिक की सफलता वह कोरियोग्राफर से निर्देशन में बने प्रभु देवा द्वारा की निर्देशित वांटेड में दिखाई दिए। फिल्म को आमतौर पर सकारात्मक समीक्षा मिली। बॉलीवुड की हंगामा के तरण आदर्श ने इसे पाँच में से चार स्टार रेटिंग दी। सलमान खान की स्टार पावर पर सवारी चाहता था। वह शहर में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता नहीं हो सकता, लेकिन वांटेड जैसी फिल्म में एक भूमिका में जो उनकी व्यक्तियों के बिस्तर की तरह लगता है, आप किसी और के बारे में नहीं सोच सकते जो इस भूमिका को फल फूल रहे। रेडिफ की राजा सेन ने 25 की रेटिंग दी और कहा, लेखन शौकिया और बकवास दोनों, जबकि गाने सादे गुण हैं। खान भले ही मजे कर रहे हो, लेकिन वांटेड जैसा फिल्म इस बात को रेखांकित करती है कि बॉलीवुड युवा की प्रमुख पुरुषों की एक नस्ल की कितनी बुरी तरह से ज़रूरत है और मौजूदा लोगों की किस तरह फिट होने वाली की भूमिकाओं की ज़रूरत है। वह उस वर्ष दो अन्य फिल्मों में मैं और मिसेज की खाना और लंदन की ड्रीम्स में दिखाई दिए। 2010 में खान की पहली रिलीज अनिल शर्मा की फिल्म वीर थी। अपनी अगली फिल्म दबंग में खान ने अप फिल्म में हास्य प्रभाव वाले एक निडर पुलिस वाले की भूमिका निभाई। इकोनॉमी की टाइम्स ने फिल्म को बेवकूफ़ और साजिश और विश्वसनीयता के मामले में पूर्ण असंगति होने के बावजूद अपनी व्यावसायिक सफलता के लिए उल्लेखनीय बताया। टाइम्स ने उद्योग को भी नोट किया कि लोकप्रियता ने लोकप्रियता को खान की उपस्थिति के लिए जिम्मेदार ठहराया, जिसमें कहा गया है कि वे सलमान खान के स्टार करिश्मे को इसके अंश का श्रेय देते हैं जो चुलबुले पांडे की अतिरिक्त हिंसा की भवितव्य की बेलगाम उत्साह और जोश के साथ करने में कामयाब रहे हैं। दबंग ने कई पुरस्कार जीते, जिसमें संपूर्ण की मनोरंजन प्रदान करने वाली की सर्वश्रेष्ठ लोकप्रियता फिल्म का राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार शामिल है। बाद में इसे तमिल और तेलुगु में दोबारा बनाया गया। फिल्म का निर्माण उनके भाई अरबाज खान ने किया था। हिंदुस्तान टाइम्स के द्वारा यह बताया गया कि फिल्म पूरे देश में पूरे घर में खुल गया। खान को उनके प्रदर्शन के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए स्टार स्क्रीन अवार्ड और star of the year male के लिए स्टार डस्ट अवार्ड मिला। उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए उनके छठे फिल्म फेयर पुरस्कार के लिए भी नामांकित किया गया था कि अनुपमा चोपड़ा ने अपनी प्रदर्शन के बारे में लिखा, यह एक जीवन भर की भूमिका है जो सलमान खान के इसे ऐसे काटती है जैसे कोई भूखा आदमी दावत खा जाता है। वह पूरी तरह से उसमें रहता है, अकड़ता और लड़खड़ाता है और यहाँ तक कि खुद को धोखा भी देता है। खान की 2011 की पहली रिलीज रेडी थी। रेडी ने 2011 की दूसरी सबसे अधिक कमाई करने वाली बॉलीवुड फिल्म होने का रिकॉर्ड बनाया। वह अगली बार बॉडीगार्ड में दिखाई दिए, जो 2010 में इसी नाम का मलयालम फिल्म की रीमेक थी। फिल्म की समीक्षकों के द्वारा अच्छी तरह से प्राप्त नहीं हुई थी। हालांकि यह वर्ष की भारत की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनी। खान की 2012 की पहली रिलीज एक था टाइगर थी, जहां उन्होंने कैटरीना कैफ के साथ अभिनय किया और एक भारतीय जासूस के रूप में काम किया। फिल्म को समीक्षकों से मिली-जुली प्रतिक्रियाएं मिली और बॉक्स ऑफिस पर बेहद मजबूत संग्रह की शुरुआत हुई। यह फिल्म यशराज की फिल्म के साथ उनके पहले जुड़ाव को चिह्नित करती है। खान ने 2012 में अरबाज खान के निर्माण के तहत दबंग की अगली कड़ी दबंग दुई को रिलीज किया। दबंग दुई अंत की वित्तीय की स्तर पर 25 मिलियन के राजस्व के साथ एक बड़ी वित्तीय के सफलता के रूप में उभरा। एक साल के अंतराल के बाद खान की 2014 की पहली रिलीज जय हो थी, जिसमें उन्होंने डेजी शॉ के साथ अभिनय किया था। उनकी दूसरी रिलीज किक एक तेलुगु फिल्म की रीमेक है, जिसने रू ईद पर भारत में दो अरब क्लब उन्होंने फिल्म का हैंगओवर गीत भी गाया। खान की 2015 की पहली फिल्म बजरंगी भाईजान, जो ईद पर रिलीज हुई थी, को आलोचकों और जनता से प्रशंसा मिली और रिलीज होने पर बॉक्स ऑफिस के कई रिकॉर्ड तोड़ दिए। फिल्म ने अपने पहले सप्ताह में एक सौ चौरासी मिलियन अमेरिकी डॉलर की कमाई करते हुए पीके के पिछले रिकॉर्ड को पीछे छोड़ दिया। पीके के बाद तीस क्लब में प्रवेश करने वाली यह खान की पहली और दूसरी बॉलीवुड फिल्म थी। यह फिल्म वर्तमान में भारत और दुनिया भर में छह अरब से अधिक का संग्रह के साथ दूसरी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली बॉलीवुड फिल्म है।
बजरंगी भाईजान ने अपनी रिलीज के 20 दिनों को भीतर 30 करोड़ को पार कर लिया और भारत में अब तक की दूसरी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई, जबकि उनकी दूसरी फिल्म प्रेम रतन धन पायो एक दिवाली रिलीज की आलोचकों और जनता से मिश्रित समीक्षा मिली और रिलीज के बाद बॉक्स ऑफिस पर कई रिकॉर्ड तोड़े। यह फिल्म की एक मिलियन से अधिक की कमाई करने वाली सलमान खान की लगातार नौवीं फिल्म बन गई। फिल्म ने अपने पहले सप्ताह में एक सौ तिहत्तर मिलियन की कमाई की। 25 नवंबर तक फिल्म ने दो से एक मिलियन का संग्रह किया। इसके साथ खान ने तीन बैंक टू की बैंक फिल्में देने वाले एकमात्र अभिनेता बन गए जिन्होंने घरेलू स्तर पर दो मिलियन से अधिक की कमाई की। वह भारत में ही वर्ष में मिलियन के से अधिक की घरेलू संग्रह वाले करने के संग्रह करने वाली एकमात्र अभिनेता बन गए। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। Dosto Aj ki is Video में हम बात करेंगे बॉलीवुड की सुपरस्टार सलमान खान की करियर की सबसे बड़ी मूवी जिसका नाम है सुल्तान। तो दोस्तों अगर आप भी सलमान खान की फ़ैन हो और अगर आप sultan movie को देखना चाहते हो और साथ ही साथ इस मूवी को बजटिंग बॉक्स ऑफिस कलेक्शन को जानना चाहते हो तो इस Video में अंत तक जरूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नाम भी ना भूलिएगा। सुल्तान अली अब्बास की जफर द्वारा की निर्देशित दो हज़ार सोलह की भारतीय हिंदी भाषा की स्पोर्ट्स की ड्रामा फिल्म है। यश राज फिल्म बैनर तहत के आदित्य चोपड़ा द्वारा की निर्मित फिल्म में सलमान खान की अनुष्का शर्मा के साथ शीर्षक चरित्र के रूप में है। फिल्म की सुल्तान अली खान पर क्रेडिट है, जो एक की काल्पनिक की पहल पहलवान और हरियाणा के पूर्व की कुश्ती चैंपियन हैं, जिनके सफल करियर ने उनके निजी जीवन में दरार पैदा कर दी है। फिल्म 6 जुलाई 2016 को दुनिया भर में रिलीज हुई थी। इसने दुनिया भर में छः से तीन तैंतीस करोड़ मिलियन की कमाई की है। यह और यह अब तक की दसवीं सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म है। सुल्तान अली खान की एक ही मध्यम आयु वर्ग के स्थानीय की पहलवान और प्रो कुश्ती की चैंपियन है, जो हरियाणा के एक छोटे से शहर रेवाड़ी में एकांत जीवन जी रहे हैं। त्रि पटेल द्वारा की समर्थित एक निजी मिश्रित मार्शल आर्ट लीग के संस्थापक की आकाश की ओबेरॉय को उनके पिता द्वारा की सुल्तान की लोकप्रियता को बचाने के लिए भर्ती करने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। हरियाणा की यात्रा करने के बाद वह सुल्तान को भर्ती के प्रस्ताव देता है, जो स्पष्ट रूप से मना कर देता है और कहता है कि वह कुश्ती से पूरी तरह से सेवानिवृत्त हो गया है। अपनी सेवानिवृत्ति के पीछे के कारण पीछे के कारण की तलाश में आकाश सुल्तान के करीबी के दोस्त गोविंदा का सामना करता है, जो बताता है कि सुल्तान का करियर कैसे शुरू हुआ। 2008 में सुल्तान को राज्य स्तर की पहलवान और स्थानीय कुश्ती कोच की बेटी अरफा हुसैन से प्यार हो गया। हालांकि वह शुरू में उसके प्रति ठंडी होती है, लेकिन वह सुल्तान को एक ही दोस्त के रूप में स्वीकार करती है। जब वह दावा करता है कि वे प्रतिबंध हो तो वह उसका अपमान करती है और वह कहती है कि वह केवल एक अच्छी तरह से परिचित पहलवान से शादी करेगी। अपना सम्मान जीतने के लिए दृढ़ संकल्प सुल्तान खुद को गहन प्रशिक्षण के लिए समर्पित करता है। अंत का एक ही राज्य स्तरीय कुश्ती की टूर्नामेंट में जीतता है। साथ ही एक साथ अरफा भी दोनों शादी कर लेते हैं और विभिन्न अंतर्राष्ट्रीय खेलों में भारत का प्रतिनिधित्व करते हुए मान्यता की प्राप्त पहलवान बन जाते हैं। जब दोनों को अल्पता ओलंपिक के दल के लिए चुना जाता है तो अरफा को पता चलता है कि वह गर्भवती है। वह भारत के लिए ओलंपिक की स्वर्ण पदक जीतने के अपने बचपन के सपने को छोड़ देती है, जिसे सुल्तान तब पूरा करता है। उसे आश्चर्य होता है कि सुल्तान की उपलब्धि उसे घमंडी बना देती है और वह एक ही कार्यक्रम में एक ही रिपोर्टर को थप्पड़ मार देता है। वह तुर्की में स्वर्ण जीतने के लिए अरफा को उसकी नियत तरीके के करीब छोड़ देता है। लौटने पर उन्होंने पाया कि उनके नवजात बेटी की गंभीर की रक्ताल्पता के कारण मृत्यु हो गई थी। बच्चे के पास एक दुर्लभ ओ की रक्त प्रकार था, जो सुल्तान के समान था, जिसकी अनुपस्थिति ने बच्चे को दाता से वंचित कर दिया। गुस्से में अरफा सुल्तान को छोड़कर अपने पिता के साथ रहने का फैसला करती है। अपनी पति और अपनी पत्नी और बच्चे को खोने से उदास सुल्तान अपने बेटे के नाम का ब्लड बैंक खोलने के लिए धन जुटाता है। आज के समय में आकाश सुल्तान से वादा करता है कि टूर्नामेंट की सुपर पुरस्कार की राशि ब्लड बैंक की खोलने की उसके सपने को पूरा करेगी। सुल्तान भाग लेने के लिए सहमत हो जाता है और दिल्ली में प्रशिक्षण के लिए यात्रा करता है, जहां आकाश उसे एमएमए कोच को फतेह सिंह से मिलवाता है, जो शुरू में उसे मना कर देता है, लेकिन उसके दृढ़ की संकल्प को देखने के बाद सहमत हो जाता है। दो महीने की प्रशिक्षण के बाद सुल्तान अपनी काया को वापस पा लेता है और सीखता है कि फ्री में कुश्ती कैसे की जाती है। अपनी पहली लड़ाई में सुल्तान ने कैपोइरा शैली का उपयोग करके प्रतिद्वंदी को हरा दिया। वह जल्द ही मैचों की एक ही श्रृंखला जीतकर और इस प्रक्रिया में अरफा का समर्थन प्राप्त करेंगे, एक ही राष्ट्रव्यापी की सनसनी बन जाता है। प्रतिद्वंदी टायरन के एक वुडली के खिलाफ सेमीफाइनल और दौर के दौरान सुल्तान लड़ाई जीत जाता है, लेकिन गंभीर रूप से घायल हो जाता है और उसे अस्पताल में भर्ती होना पड़ता है। डॉक्टर आकाश को बताता है कि सुल्तान को दोबारा युद्ध नहीं करना चाहिए कि कहीं ऐसा ना हो कि उसके चोटों घातक हो जाए। अरफा वार्ड में आती है और उससे लड़ाई जारी रखने के लिए प्रेरित करती है। फाइनल मैच के दौरान सुल्तान अपने प्रतिद्वंदी को हराने के लिए अपने दर्द पर काबू पाता है और अंत में टूर्नामेंट की जीत जाता है और अपनी पत्नी के साथ फिर से सुल्तान पुरस्कार राशि का उपयोग करके एक ब्लड बैंक खोलता है और अरफा कुश्ती शुरू करती है। कुछ साल बाद वह एक ही अच्छी को जन्म देती है, जिसे सुल्तान पहलवान के रूप में प्रतिनिधित्व करना शुरू कर देता है। इस परियोजना की घोषणा पहले जून 2015 में यूट्यूब पर जारी टीजर के साथ की गई थी। खान फिल्म में हरियाणा के एक ही पहलवान की भूमिका निभाते नजर आएंगे। फिल्म की तैयारी के लिए खान ने लायनल की स्टोर के मार्गदर्शन में कुश्ती प्रशिक्षण लिया। अक्टूबर 2015 में अमेरिकी की अभिनेता के सिल्वेस्टर के स्टेलोन फिल्म के खान के ऑन स्क्रीन कोच के रूप में कास्ट किए जाने की खबरें थी। हालांकि फिल्म की कार्यकारी की निर्माता राजा मुखर्जी ने साफ किया कि स्टेलोन की फिल्म में अभिनय करेंगे। बाद में संजय की दत्त को खान के आग्रह के अनुसार कोच की भूमिका निभाने की अफवाह उड़ाई गई। हालांकि बाद में खान ने बताया कि उन्होंने कभी भी दत्त की भूमिका के लिए आदित्य चोपड़ा पर जोर नहीं दिया। दिसंबर 2015 में रणदीप ने हुड्डा को बाद में फिल्म में खान को कोच की भूमिका निभाने के लिए साइन किया। काइपोचेकी अमित शान की कथित तौर पर प्रसिद्धि को युवा सुल्तान की भूमिका के लिए साइन किया गया था। हालांकि मार्च 2016 में उन्होंने पुष्टि की कि वह खान के छोटे भाई की भूमिका निभा रहे हैं। एमएम की फाइटर की टायरन वुडली को फिल्म में अन्य सेनानियों के साथ खान के साथ साइन किया गया है। जनवरी 2016 में अनुष्का शर्मा के खान के साथ महिला प्रधान भूमिका निभाने के लिए साइन किया गया था। एक पहलवान के रूप में अपनी भूमिका के लिए शर्मा ने फिल्म के लिए कुश्ती की शिक्षा ली। फरवरी 2016 में बस्को किसिंजर को फिल्म के कोरियोग्राफर के रूप में साइन किया गया था।
वैभवी मर्चेंट की जगह, जिन्होंने व्यक्तिगत की प्रतिबद्धताओं के कारण फिल्म छोड़ दी थी। फिल्म का प्री प्रोडक्शन अक्टूबर 2015 में शुरू हुआ, जहां खान ने फिल्म में अपने चरित्र की एक तस्वीर फेसबुक पर पोस्ट की। फिल्म को मुख्य फोटोग्राफी दिसंबर 2015 में एनडी के स्टूडियो कर्जत की और डेब्यू जेडब्ल्यू की मैरियट की मुंबई में शुरू हुई, जहां फिल्म का पहला शेड्यूल फिल्माया गया था। पहला शेड्यूल का फिल्मांकन दिसंबर 2015 के अंत में पूरा किया गया था। दूसरा शेड्यूल का फिल्मांकन दो हज़ार सोलह जनवरी 2016 में शुरू किया गया था, जहां खान ने एक्शन दृश्यों के लिए फिल्माया गया था। मार्च 2016 की शुरुआत में एक गाना गया फिल्माया गया था, जिसे फराह खान ने कोरियोग्राफर किया था। कथित तौर पर खान और शर्मा के बीच की एक्शन की सीक्वेंस फिल्माया गया था। फिल्म के कुछ सीक्वेंस में दिल्ली की 360 साल पुरानी जामा मस्जिद होगी। अप्रैल 2016 के अंत में मुख्य अभिनेता सलमान खान को उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरपुर नगर में शूटिंग के एक हिस्से के रूप में स्कूटर की सवारी करते देखा गया था। फिल्म ने अपने पहले ही तीन दिनों में लगभग दो से छः करोड़ की कमाई की। ऐसा करने वाली यह पहली भारतीय फिल्म बन गई। इसने अपने विस्तारित पाँच दिवसीय शुरुआत की सप्ताह से लगभग 328 करोड़ की कमाई की। तीन अगस्त 2016 तक फिल्म ने भारत में 416 करोड़ रुपये और विदेशों में 24 करोड़ 24 मिलियन की डॉलर की कमाई की। अब तक की चौथी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म बन गई। चीन में रिलीज होने से पहले फिल्म दुनिया भर में कमाई पाँच सौ उनासी पच्चीस करोड़ थी, जिसमें भारत में चार सौ इक्कीस पच्चीस करोड़ और विदेशों में एक सौ अंठावन करोड़ शामिल है। 9 दिसंबर 2018 तक चीन में रिलीज के बाद फिल्म ने दुनिया भर में छः सौ तेईस की तैंतीस करोड़ मिलियन की कमाई की है। सुल्तान ने अग्रिम की बुकिंग के लिए एक ही नया रिकॉर्ड बनाया। अपनी रिलीज के दिन सुल्तान को औसतन के सत्तर दर्शक मिले और लगभग की छत्तीस चौवन करोड़ की कमाई की। अपने दूसरे सप्ताह के अंत तक फिल्म ने अनुमानित की दो सौ अठहत्तर करोड़ की कमाई कर ली थी। इसका अंतिम घरेलू सकल की चार सौ इक्कीस पच्चीस करोड़ था। 24 जुलाई 2016 तक फिल्म ने संयुक्त राज्य और कनाडा में अनुमानित उनचालीस सौ उनसठ करोड़, संयुक्त अरब अमीरात और खाड़ी सहयोग की परिषद में बावन से चौरानवे करोड़ की, यूनाइटेड की किंगडम में चौदह से सात करोड़ की, ऑस्ट्रेलिया में छः से पैंसठ करोड़ तीस करोड़ का संग्रह किया था।
पाकिस्तान और नए क्षेत्रों में 30 करोड़ यूनाइटेड की किंगडम में यह मिलियन से अधिक के साथ खुला और वर्ष के अंत तक सकल 18 मिलियन हो गई, जिससे यह 2016 की यूके की दूसरी सबसे अधिक कमाई करने वाली विदेशी भाषा की फिल्म बन गई। दंगल के नीचे की जुलाई 2016 तक फिल्म ने न्यूजीलैंड में दो सौ तिरानवे करोड़ और मलेशिया में 109 करोड़ का संग्रह किया था। 10 जुलाई 2016 तक फिल्म ने जर्मनी में 33 लाख रुपए कमाए थे। तीसरी सप्ताह के अंत में सुल्तान की कुल विदेशी कमाई लगभग की बाईस सौ सत्तावन मिलियन डॉलर की एक सौ इक्यावन की दो करोड़ थी। तीन अगस्त 2016 तक सुल्तान विदेशों में चौबीस से दो मिलियन डॉलर की एक सौ इकसठ करोड़ की कमाई की थी, जिससे यह विदेशी बाजारों में छठी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म बन गई। इसकी चीन में रिलीज से पहले इसकी विदेशी कमाई की 180 करोड़ थी। चीन में जहां फिल्म 31 अगस्त 2018 को रिलीज हुई, फिल्म ने 16 दिसंबर 2018 तक चौवन मिलियन अमेरिकी की डॉलर की कमाई की। 9 दिसंबर 2018 को समाप्त की समाप्त के दौरान की साप्ताहिक की चीन बॉक्स ऑफिस की चार्ट पर फिल्म में सातवें नंबर पर पहुंच गई। 9 दिसंबर 2018 तक फिल्म ने विदेशों में मिलियन की कमाई की है। इस फिल्म पर आधारित एक आधारित के गेम की निन्यानवे गेमर्स की द्वारा की मोबाइल की मोबाइल फ़ोन के लिए जारी किया गया। 6 जुलाई 2016 को फिल्म की डिजिटल की कॉपी डार्कनेट में उपलब्ध होने की सूचना मिली थी। इस बात की पुष्टि करते हुए कि निर्माताओं की द्वारा सीबीएफसी की बोर्ड को समीक्षा के लिए भेजे गए नमूने से प्रतिलिपि बनाई गई थी, लीक की जांच कर रहे हैं। साइबर अपराध की विशेषज्ञों ने कहा कि रिसुआ की पुष्टि हो गई है। फिल्म की प्रति की डार्कनेट पर उपलब्ध है और जल्द ही यह योग्य टोरेंट पर उपलब्ध है। हालांकि फिल्म की निर्माता यश राज फिल्म ने इस तरह के विकास से इनकार किया कि एक निजी अन्वेषक की किसलय की चौधरी ने दावा किया। दो घंटे छत्तीस मिनट लंबी फिल्म की उपलब्ध थी और उसकी उसी का स्क्रीनशॉट में ट्विटर के साथ साझा किया। उन्होंने कहा, मंगलवार शाम से कई वेबसाइटों को अवरुद्ध कर दिया गया है और लिंक तुरंत हटा दिया गया था कि उन्होंने कहा। सलमान खान की पटकथा के लेखक के सलीम खान और उनकी पहली पत्नी सुशीला चरक से सबसे बड़े बेटे हैं, जिन्होंने सलमा नाम का अपनाया था। 27 दिसंबर उन्नीस सौ पैंसठ को एक मुस्लिम पिता और हिंदू मां के घर जन्म खान का पालन पोषण दोनों धर्मों में हुआ। उन्नीस सौ अस्सी में जब सलमा और सलीम का तलाक हो गया और उनके पिता ने अभिनेत्री हेलेन से शादी कर ली। तलाक हो गया और उनके पिता की पिता ने अभिनेत्री हेलेन से शादी कर ली तो उनके पिता के साथ बच्चों की संबंध शत्रुतापूर्ण हो गए और विदेशों में और वर्षों के बाद ही ठीक हुए। सलमान खान के दादा दादी अलाकोई की पश्तून थे। अफगानिस्तान से, जो 18 वर्ष के दशक के मध्य में इंदौर राज्य इंदौर की रेडी रेजी की डेंस की अब मध्य प्रदेश में ब्रिटिश भारत में आकार बस गए थे। हालांकि अब जसीम खान ने अभिनेता की अपने जीवन में कहा है कि उनके पूर्वज ब्रिटिश की भारत की वर्तमान खैबर की पख्तूनख्वा की पाकिस्तान के उत्तर पश्चिम की सीमा प्रांत की स्वाति घाटी में मलकंद के यूसुफजई की पश्तून की अकुजई की उप जनजाति के थे। उनके दादा अब्दुल रशीद खान इंदौर राज्य के उप महानिरीक्षक थे, जिन्हें होलकर काल की दिलेर जंग की पुरस्कार के सम्मानित किया गया था। खान की मां की एक गृहिणी है, जिनके पिता बलदेव सिंह चरक की एक डोगरा की राजपूत जम्मू और कश्मीर के जम्मू से आते हैं और उनकी मराठी मां महाराष्ट्री आती है। खान की हिंदी और अंग्रेजी के अलावा मराठी भी बोल सकते हैं। उनके दो भाई हैं अरबाज खान और सोहेल खान और दो बहनें अलवीरा खान अभिनेत्री हो, जिनकी शादी अभिनेता निर्देशन की अतुल की अग्निहोत्री और एक ही दर्शक बहन की अप्रिता से हुई है। सलमान ने अपनी स्कूली शिक्षा की मुंबई के ब्रांड का एक सेट के स्टेनिलाइंस की हाई स्कूल में पूरी की, जैसा कि उनके छोटे भाइयों की अरबाज और सोहेल ने किया था। इससे पहले कि उन्होंने अपने छोटे भाई अरबाज के साथ कुछ वर्षों तक ग्वालियर के सिंधिया स्कूल में पढ़ाई की, जिन्होंने मुंबई के सेंट के जेवियर्स के कॉलेज में पढ़ाई की लेकिन पढ़ाई छोड़ दी थी। उन्नीस सौ उनासी तिरानवे प्रापान और सफलता के खान ने अपनी अभिनय की शुरुआत की उन्नीस सौ अट्ठासी की फिल्म बीवी हो तो ऐसी से की, जिसे में उन्होंने एक ही सहायक की भूमिका निभाई। उन्होंने सूरज आर बड़जात्या की रोमांटिक पारिवारिक ड्रामा मैंने प्यार किया उन्नीस सौ उनासी में प्रमुख की भूमिका निभाई, जो उस समय सबसे अधिक कमाई करने वाली भारतीय फिल्मों में से एक बन गई। इसने उन्हें उसी समारोह में सर्वश्रेष्ठ पुरुष की प्रापण के लिए नामांकन के साथ साथ फिल्मफेयर की सर्वश्रेष्ठ की अभिनेता के लिए अपना पहला नामांकन अर्जित किया। बाद वाले को बड़जात्या को सम्मानित किया। मैंने प्यार किया को अंग्रेजी में हेवन लव की क्लस स्पेनिश में तो अम्मो और तेलुगु में प्रमुख पावरालू के रूप में डब किया गया था।
उन्नीस सौ नब्बे में खान की अभिनीत एक फिल्म की रिलीज हुई, बागी बॉक्स ऑफिस पर सफल रही। इसके बाद उन्नीस सौ इक्यानवे में तीन सामान्य रूप से सफल फिल्में रही, पत्थर के फूल, सनम बेवफा और कुर्बानी। उसी वर्ष खान ने संजय दत्त और माधुरी दीक्षित के साथ रोमांटिक ड्रामा साजन में सह कलाकार के रूप में काम किया। उन्नीस सौ चौरानवे में खान राजकुमार संतोषी की अंदाज अपना अपना में आमिर खान के साथ सह कलाकार दिखाई दिए। रिलीज के समय फिल्म बॉक्स ऑफिस पर असफल रही, लेकिन पिछले कुछ वर्षों में इसने एक परत का दर्जा हासिल कर लिया है कि बाद में वर्ष में उन्होंने निर्देशन की सूरज बड़जात्या के साथ रोमांस हम आपके हैं कौन में सहयोग किया। सह कलाकार की माधुरी दीक्षित उन्नीस सौ पंचानवे की पुरस्कार सत्रह के दौरान फिल्म ने सौतेज फिल्म के निर्देशन के अभिनेत्री के लिए तीन फिल्म फेयर पुरस्कार जीतने। इसने वर्ष की सबसे लोकप्रिय फिल्म होने का राष्ट्रीय पुरस्कार भी जीता। दुनिया भर में दो मिलियन की दो मिलियन से अधिक की कमाई करने वाली यह फिल्म उस साल की सबसे बड़ी बॉलीवुड हिट और उस समय तक की सबसे अधिक कमाई करने वाली भारतीय फिल्म बन गई। यह बॉक्स ऑफिस की इंडिया की हिंदी सिनेमा में अब तक की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर की सूची में से एक है। 2006 में बॉक्स ऑफिस की इंडिया के अनुसार यह अब तक की चौथी सबसे अधिक कमाई करने वाली बॉलीवुड फिल्म थी। उन्नीस सौ पंचानवे में उन्होंने राकेश रोशन के करण अर्जुन में शाहरुख खान के साथ अभिनय किया। दोनों ने भाइयों की भूमिका निभाई जो परिवार की शत्रुओं के द्वारा मारे जाने के बाद पुनर्जन्म लेते हैं। करण के रूप में उनकी भूमिका ने उन्हें उन्नीस सौ पंचानवे फिल्म फेयर और अभिनेता की पुरस्कार के लिए नामांकित किया गया। उन्नीस सौ छियानवे में खान ने संजय लीला भंसाली के निर्देशन में बनी पहली फिल्म खामोशी द म्यूजिकल में अभिनय किया। वह भी दिखाई दिए और राज कंवर के एक्शन ने जीत को हिट कर दिया। उन्नीस सौ संतानवे में उनकी दो रिलीज हुई, जुड़वा और औजार। पहली डेविड धवन के द्वारा निर्देशित एक कॉमेडी थी जिसमें उन्होंने जन्म के समय अलग हुआ जुड़वा बच्चों की दोहरी भूमिका निभाई। खान ने उन्नीस सौ अंठानवे में पांच अलग अलग फिल्मों में काम किया। उनकी पहली release romantic comedy film Pyaar Kiya Toh Darna Kya थी, जो काजोल के साथ थी, जो उस साल की सबसे बड़ी व्यावसायिक सफलताओं में से एक थी। इसके बाद मध्यम रूप से सफल नाटक की जब प्यार किया तो किससे होता है आया, जिसमें खान ने एक ऐसे युवक की भूमिका निभाई जिसे अपने बेटे होने का दावा करने वाले एक बच्चे को अपनी हिरासत में लेना होता है।
फिल्म में खान के प्रदर्शन ने अनुकूल आलोचनात्मक की समीक्षा अर्जित की। उन्होंने करण जौहर के निर्देशन में बनी पहली फिल्म कुछ कुछ होता है में एक विस्तारित की कैमियो भी किया, जिसके लिए उन्होंने सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता की श्रेणी के तहत दूसरा फिल्मफेयर पुरस्कार अर्जित किया। उन्नीस सौ निन्यानवे में खान ने तीन फिल्मों में अभिनय किया, हम साथ साथ हैं, बीवी नंबर एक और हम दिल दे चुके सनम में ऐश्वर्या राय और अजय देवगन के साथ, जिसने उन्हें फिल्मफेयर पुरस्कार में एक सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का नामांकन दिलाया। फिल्म में उनकी प्रदर्शन की अनुकूल समीक्षा की गई, जिसमें रेडिट की शर्मिला की टेलीकॉम ने कहा, सलमान प्यारे हैं, वह नाटकीय दृश्यों में हैम करते हैं, लेकिन कॉमेडी और उन रोमांटिक दृश्यों को करने में बहुत सहज दिखते हैं। दो हज़ार बीस में खान ने चोरी चोरी चुपके चुपके में दिखाई दिए, जिसने सरोगेट बच्चे के जन्म के मूल्य को संबोधित किया। इसमें खान ने एक अमीर की उद्योगपति की भूमिका निभाई जो अपनी पत्नी के बांझ होने के बाद एक सरोगेट मां को काम पर रखता था। रेडिट की सुकन्या वर्मा ने लिखा है कि फिल्म में एक बेतुकी कहानी थी, लेकिन साथ ही कलाकारों का सहज प्रदर्शन भी था, जिससे इसके अन्य दोषों को काम में काम करने की मदद मिली। दो हज़ार दो में उन्होंने हम तुम्हारे हैं सनम में अभिनय किया। तेरे नाम 2003 के लिए तरण आदर्श ने उनके बारे में कहा, सलमान खान एक ऐसी भूमिका में असाधारण है जो उन्हें टी के लिए फिट बैठता है। वह उन दृश्यों में आग लगाती है जो बेचैनी की मांग करते हैं, लेकिन कठिन बाहरी के नीचे एक कमजोर व्यक्ति होता है और यह पहलू अंदर होता है, विशेष रूप से कि बाद के रीलों में सामने आता है। उनकी भावनात्मक की विस्फोट शानदार है। निर्देशन की सतीश की कौशिक ने फिल्म के खान के काम में खाम को खान को काम को मजबूत मानते हुए कहा, सलमान ने फिल्म में शानदार प्रदर्शन किया है। उन्होंने एक ग्रहण की अपारगता की प्रदर्शन किया है। मेरा मानना है कि यह सलमान खान की करियर का अब तक का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन है। उन्होंने मुझसे शादी करोगी 2004 और नो एंट्री 2005 जैसी कॉमेडी के साथ अपना करियर जारी रखा। खान ने 2007 की शुरुआत सलमाए एवं की इश्क फिल्म से की थी। वह हॉलीवुड की फिल्म मैरी गोल्ड में अमेरिकी अभिनेत्री की अली लटर के साथ दिखाई दिए। फिल्म ने एक ही भारतीय पुरुष और एक ही अमेरिकी महिला प्रेम कहानी को बताया। खान ने 2009 के दौरान की गेम शो के दम के दूसरे सीजन को मेजबानी की। बेज एशिया यूके की 2008 की एक रिपोर्ट के अनुसार शो ने सोनी के एंटरटेनमेंट टेलीविज़न के लिए भारतीय टेलीविज़न की रेटिंग में अपना तीसरा स्थान हासिल करने के लिए समर्पित लक्ष्य की रेटिंग की अंक की टीआरपी अर्जित की। 2009 की वर्तमान की व्यावसायिक की सफलता वह कोरियोग्राफर से निर्देशन में बने प्रभु देवा द्वारा की निर्देशित वांटेड में दिखाई दिए। फिल्म को आमतौर पर सकारात्मक समीक्षा मिली। बॉलीवुड की हंगामा के तरण आदर्श ने इसे पाँच में से चार स्टार रेटिंग दी। सलमान खान की स्टार पावर पर सवारी चाहता था। वह शहर में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता नहीं हो सकता, लेकिन वांटेड जैसी फिल्म में एक भूमिका में जो उनकी व्यक्तियों की बिस्तर की तरह लगता है, आप किसी और के बारे में नहीं सोच सकते जो इस भूमिका को फल फूल रहे। रेडिफ की राजा सेन ने 25 की रेटिंग दी और कहा, लेखन शौकिया और बकवास दोनों, जबकि गाने सादे गुण हैं। खान भले ही मजे कर रहे हो, लेकिन वांटेड जैसा फिल्म इस बात को रेखांकित करती है कि बॉलीवुड युवा की प्रमुख पुरुषों की एक नस्ल की कितनी बुरी तरह से ज़रूरत है और मौजूदा लोगों की किस तरह फिट होने वाली की भूमिकाओं की ज़रूरत है। वह उस वर्ष दो अन्य फिल्मों में मैं और मिसेज की खाना और लंदन की ड्रीम्स में दिखाई दिए। 2010 में खान की पहली रिलीज अनिल शर्मा की फिल्म वीर थी। अपनी अगली फिल्म दबंग में खान ने अप फिल्म में हास्य प्रभाव वाले एक निडर पुलिस वाले की भूमिका निभाई। इकोनॉमी की टाइम्स ने फिल्म को बेवकूफ़ और साजिश और विश्वसनीयता के मामले में पूर्ण असंगति होने के बावजूद अपनी व्यावसायिक सफलता के लिए उल्लेखनीय बताया। टाइम्स ने उद्योग को भी नोट किया कि लोकप्रियता ने लोकप्रियता को खान की उपस्थिति के लिए जिम्मेदार ठहराया, जिसमें कहा गया है कि वे सलमान खान के स्टार करिश्मे को इसके अंशन का श्रेय देते हैं जो चुलबुले पांडे की अतिशय हिंसा की भवितव्य की बेलगाम उत्साह और जोश के साथ करने में कामयाब रहे हैं। दबंग ने कई पुरस्कार जीते, जिसमें संपूर्ण की मनोरंजन प्रदान करने के वाले के सर्वश्रेष्ठ लोकप्रियता फिल्म का राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार शामिल है। बाद में इसे तमिल और तेलुगु में दोबारा बनाया गया। फिल्म का निर्माण उनके भाई अरबाज खान ने किया था। हिंदुस्तान टाइम्स के द्वारा यह बताया गया कि फिल्म पूरे देश में पूरे घर में खुल गया। खान को उनके प्रदर्शन के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए स्टार स्क्रीन अवार्ड और star of the year male के लिए स्टार डस्ट अवार्ड मिला। उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए उनके छठे फिल्म फेयर पुरस्कार के लिए भी नामांकित किया गया था कि अनुपमा चोपड़ा ने अपनी प्रदर्शन के बारे में लिखा, यह एक जीवन भर की भूमिका है जो सलमान खान के इसे ऐसे काटती है जैसे कोई भूखा आदमी दावत खा जाता है। वह पूरी तरह से उसमें रहता है, अकड़ता और लड़खड़ाता है और यहाँ तक कि खुद को धोखा भी देता है। खान की 2011 की पहली रिलीज रेडी थी।
रेडी ने 2011 की दूसरी सबसे अधिक कमाई करने वाली बॉलीवुड फ़िल्म होने का रिकॉर्ड बनाया। वह अगली बार बॉडीगार्ड में दिखाई दिए, जो 2010 में इसी नाम का मलयालम फ़िल्म की रीमेक थी। फ़िल्म की समीक्षकों के द्वारा अच्छी तरह से प्राप्त नहीं हुई थी, हालाँकि यह वर्ष की भारत की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फ़िल्म बनी। खान की 2012 की पहली रिलीज़ एक था टाइगर थी, जहां उन्होंने कैटरीना कैफ के साथ अभिनय किया और एक भारतीय जासूस के रूप में काम किया। फ़िल्म को समीक्षकों से मिली-जुली प्रतिक्रियाएँ मिली और बॉक्स ऑफ़िस पर बेहद मज़बूत संग्रह की शुरुआत हुई। यह फ़िल्म यशराज की फ़िल्म के साथ उनके पहले जुड़ाव को चिह्नित करती है। खान ने 2012 में अरबाज खान के निर्माण के तहत दबंग की अगली कड़ी दबंग दुई को रिलीज़ किया। दबंग दुई अंत की वित्तीय की स्तर पर 25 मिलियन के राजस्व के साथ एक बड़ी वित्तीय के सफलता के रूप में उभरा। एक साल के अंतराल के बाद खान की 2014 की पहली रिलीज़ जय हो थी, जिसमें उन्होंने डेजी शॉ के साथ अभिनय किया था। उनकी दूसरी रिलीज़ किक एक तेलुगु फ़िल्म की रीमेक है, जिसने रू एट पर भारत में दो अरब क्लब। उन्होंने फ़िल्म का हैंगओवर गीत भी गाया। खान की 2015 की पहली फ़िल्म बजरंगी भाईजान, जो ईद पर रिलीज़ हुई थी, को आलोचकों और जनता से प्रशंसा मिली और रिलीज़ होने पर बॉक्स ऑफ़िस के कई रिकॉर्ड तोड़ दिए। फ़िल्म ने अपने पहले सप्ताह में एक सौ चौरासी मिलियन अमेरिकी डॉलर की कमाई करते हुए पीके के पिछले रिकॉर्ड को पीछे छोड़ दिया। पीके के बाद तीस क्लब में प्रवेश करने वाली यह खान की पहली और दूसरी बॉलीवुड फ़िल्म थी। यह फ़िल्म वर्तमान में भारत और दुनिया भर में छह अरब से अधिक का संग्रह के साथ दूसरी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली बॉलीवुड फ़िल्म है। बजरंगी भाईजान ने अपनी रिलीज़ के 20 दिनों को भीतर 30 करोड़ को पार कर लिया और भारत में अब तक की दूसरी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फ़िल्म बन गई, जबकि उनकी दूसरी फ़िल्म प्रेम रतन धन पायो एक दिवाली रिलीज़ की आलोचकों और जनता से मिश्रित समीक्षा मिली और रिलीज़ के बाद बॉक्स ऑफ़िस पर कई रिकॉर्ड तोड़े। यह फ़िल्म की एक मिलियन से अधिक की कमाई करने वाली सलमान खान की लगातार नौवीं फ़िल्म बन गई। फ़िल्म ने अपने पहले सप्ताह में एक सौ तिहत्तर मिलियन की कमाई की। 25 नवंबर तक फ़िल्म ने दो से एक मिलियन का संग्रह किया। इसके साथ खान ने तीन बैंक टू की बैंक फ़िल्में देने वाले एकमात्र अभिनेता बन गए जिन्होंने घरेलू स्तर पर दो मिलियन से अधिक की कमाई की। वह भारत में ही वर्ष में मिलियन के से अधिक की घरेलू संग्रह वाले करने के संग्रह करने वाली एकमात्र अभिनेता बन गए।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। Dosto Aj ki is Video में हम बात करेंगे बॉलीवुड की सुपरस्टार सलमान खान की करियर की सबसे बड़ी मूवी जिसका नाम है सुल्तान। तो दोस्तों अगर आप भी सलमान खान की फ़ैन हो और अगर आप sultan movie को देखना चाहते हो और साथ ही साथ इस मूवी को बजटिंग बॉक्स ऑफिस कलेक्शन को जानना चाहते हो तो इस Video में अंत तक जरूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नाम भी ना भूलिएगा। सुल्तान अली अब्बास की जफर द्वारा की निर्देशित 2016 की भारतीय हिंदी भाषा की स्पोर्ट्स की ड्रामा फिल्म है। यश राज फिल्म बैनर तहत के आदित्य चोपड़ा द्वारा की निर्मित फिल्म में सलमान खान की अनुष्का शर्मा के साथ शीर्षक चरित्र के रूप में है। फिल्म की सुल्तान अली खान पर क्रेडिट है, जो एक ही काल्पनिक की पहल पहलवान और हरियाणा के पूर्व की कुश्ती चैंपियन हैं, जिनके सफल करियर ने उनके निजी जीवन में दरार पैदा कर दी है। फिल्म 6 जुलाई 2016 को दुनिया भर में रिलीज हुई थी। इसने दुनिया भर में छः से तीन तैंतीस करोड़ मिलियन की कमाई की है। यह और यह अब तक की दसवीं सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म है। सुल्तान अली खान की एक ही मध्यम आयु वर्ग के स्थानीय की पहलवान और प्रो कुश्ती की चैंपियन है, जो हरियाणा के एक छोटे से शहर रेवाड़ी में एकांत जीवन जी रहे हैं। त्रि पटेल द्वारा की समर्थित एक निजी मिश्रित मार्शल आर्ट लीग के संस्थापक की आकाश की ओबेरॉय को उनके पिता द्वारा की सुल्तान की लोकप्रियता को बचाने के लिए भर्ती करने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। हरियाणा की यात्रा करने के बाद वह सुल्तान को भर्ती के प्रस्ताव देता है, जो स्पष्ट रूप से मना कर देता है और कहता है कि वह कुश्ती से पूरी तरह से सेवानिवृत्त हो गया है। अपनी सेवानिवृत्ति के पीछे के कारण पीछे के कारण की तलाश में आकाश सुल्तान के करीबी के दोस्त गोविंदा का सामना करता है, जो बताता है कि सुल्तान का करियर कैसे शुरू हुआ। 2008 में सुल्तान को राज्य स्तर की पहलवान और स्थानीय कुश्ती कोच की बेटी अरफा हुसैन से प्यार हो गया। हालांकि वह शुरू में उसके प्रति ठंडी होती है, लेकिन वह सुल्तान को एक ही दोस्त के रूप में स्वीकार करती है। जब वह दावा करता है कि वे प्रतिबंध हो तो वह उसका अपमान करती है और वह कहती है कि वह केवल एक अच्छी तरह से परिचित पहलवान से शादी करेंगी। अपना सम्मान जीतने के लिए दृढ़ संकल्प सुल्तान खुद को गहन प्रशिक्षण के लिए समर्पित करता है। अंत का एक ही राज्य स्तरीय कुश्ती की टूर्नामेंट में जीतता है। साथ ही एक साथ अरफा भी दोनों शादी कर लेते हैं और विभिन्न अंतर्राष्ट्रीय खेलों में भारत का प्रतिनिधित्व करते हुए मान्यता की प्राप्त पहलवान बन जाते हैं। जब दोनों को अल्पता ओलंपिक के दल के लिए चुना जाता है तो अरफा को पता चलता है कि वह गर्भवती है। वह भारत के लिए ओलंपिक की स्वर्ण पदक जीतने के अपने बचपन के सपने को छोड़ देती है, जिसे सुल्तान तब पूरा करता है। उसे आश्चर्य होता है कि सुल्तान की उपलब्धि उसे घमंडी बना देती है और वह एक ही कार्यक्रम में एक ही रिपोर्टर को थप्पड़ मार देता है। वह तुर्की में स्वर्ण जीतने के लिए अरफा को उसकी नियत तरीके के करीब छोड़ देता है। लौटने पर उन्होंने पाया कि उनके नवजात बेटी की गंभीर की रक्ताल्पता के कारण मृत्यु हो गई थी। बच्चे के पास एक दुर्लभ ओ की रक्त प्रकार था, जो सुल्तान के समान था, जिसकी अनुपस्थिति ने बच्चे को दाता से वंचित कर दिया। गुस्से में अरफा सुल्तान को छोड़कर अपने पिता के साथ रहने का फैसला करती है। अपनी पति और अपनी पत्नी और बच्चे को खोने से उदास सुल्तान अपने बेटे के नाम का ब्लड बैंक खोलने के लिए धन जुटाता है। आज के समय में आकाश सुल्तान से वादा करता है कि टूर्नामेंट की सुपर पुरस्कार की राशि ब्लड बैंक की खोलने की उसके सपने को पूरा करेगी। सुल्तान भाग लेने के लिए सहमत हो जाता है और दिल्ली में प्रशिक्षण के लिए यात्रा करता है, जहां आकाश उसे एमएमए कोच को फतेह सिंह से मिलवाता है, जो शुरू में उसे मना कर देता है, लेकिन उसके ढूंढ की संकल्प को देखने के बाद सहमत हो जाता है। दो महीने की प्रशिक्षण के बाद सुल्तान अपनी काया को वापस पा लेता है और सीखता है कि फ्रीस्टाइल में कुश्ती कैसे की जाती है। अपनी पहली लड़ाई में सुल्तान ने कैपोइरा शैली का उपयोग करके प्रतिद्वंदी को हरा दिया। वह जल्द ही मैचों की एक ही श्रृंखला जीतकर और इस प्रक्रिया में अरफा का समर्थन प्राप्त करेंगे, एक ही राष्ट्रव्यापी की सनसनी बन जाता है। प्रतिद्वंदी टायरन के वुडली के खिलाफ सेमीफाइनल और दौर के दौरान सुल्तान लड़ाई जीत जाता है, लेकिन गंभीर रूप से घायल हो जाता है और उसे अस्पताल में भर्ती होना पड़ता है। डॉक्टर आकाश को बताता है कि सुल्तान को दोबारा युद्ध नहीं करना चाहिए कि कहीं ऐसा ना हो कि उसके चोटों घातक हो जाए। अरफा वार्ड में आती है और उसे लड़ाई जारी रखने के लिए प्रेरित करती है। फाइनल मैच के दौरान सुल्तान अपने प्रतिद्वंदी को हराने के लिए अपने दर्द पर काबू पाता है और अंत में टूर्नामेंट की जीत जाता है और अपनी पत्नी के साथ फिर से सुल्तान पुरस्कार राशि का उपयोग करके एक ब्लड बैंक ही खोलता है और अरफा कुश्ती शुरू करती है। कुछ साल बाद वह एक ही अच्छी को जन्म देती है, जिसे सुल्तान पहलवान के रूप में प्रशिक्षित करना शुरू कर देता है। इस परियोजना की घोषणा पहले जून 2015 में यूट्यूब पर जारी टीजर के साथ की गई थी। खान फिल्म में हरियाणा के एक ही पहलवान की भूमिका निभाते नजर आएंगे। फिल्म की तैयारी के लिए खान ने लायनल की स्टोअर के मार्गदर्शन में कुश्ती प्रशिक्षण लिया। अक्टूबर 2015 में अमेरिकी की अभिनेता के सिल्वेस्टर के स्टेलोन फिल्म के खान के ऑन स्क्रीन कोच के रूप में कास्ट किए जाने की खबरें थी। हालांकि फिल्म की कार्यकारी की निर्माता राजा मुखर्जी ने साफ किया कि स्टैलोन की फिल्म में अभिनय करेंगे। बाद में संजय की दत्त को खान के आग्रह के अनुसार कोच की भूमिका निभाने की अफवाह उड़ाई गई। हालांकि बाद में खान ने बताया कि उन्होंने कभी भी दत्त की भूमिका के लिए आदित्य चोपड़ा पर जोर नहीं दिया। दिसंबर 2015 में रणदीप ने हुड्डा को बाद में फिल्म में खान को कोच की भूमिका निभाने के लिए साइन किया। काई पो चे की अमित शान की कथित तौर पर प्रसिद्धि को युवा सुल्तान की भूमिका के लिए साइन किया गया था। हालांकि मार्च 2016 में उन्होंने पुष्टि की कि वह खान के छोटे भाई की भूमिका निभा रहे हैं। एमएम के फाइटर की टायरन वुडली को फिल्म में अन्य सेनानियों के साथ खान के साथ साइन किया गया है। जनवरी 2016 में अनुष्का शर्मा के खान के साथ महिला प्रधान भूमिका निभाने के लिए साइन किया गया था। एक पहलवान के रूप में अपनी भूमिका के लिए शर्मा ने फिल्म के लिए कुश्ती की शिक्षा ली। फरवरी 2016 में बस्को किसिंजर को फिल्म के कोरियोग्राफर के रूप में साइन किया गया था, वैभवी मर्चेंट की जगह जिन्होंने व्यक्तिगत की प्रतिबद्धताओं के कारण फिल्म छोड़ दी थी। फिल्म का प्री प्रोडक्शन अक्टूबर 2015 में शुरू हुआ, जहां खान ने फिल्म में अपने चरित्र की एक तस्वीर फेसबुक पर पोस्ट की। फिल्म को मुख्य फोटोग्राफी दिसंबर 2015 में एनडी के स्टूडियो कर्जत की और डेब्यू जेडब्ल्यू की मैरियट की मुंबई में शुरू हुई, जहां फिल्म का पहला शेड्यूल फिल्माया गया था। पहला शेड्यूल का फिल्मांकन दिसंबर 2015 के अंत में पूरा किया गया था। दूसरा शेड्यूल का फिल्मांकन 2016 जनवरी 2016 में शुरू किया गया था, जहां खान ने एक्शन दृश्यों के लिए फिल्माया गया था। मार्च 2016 की शुरुआत में एक गाना गया फिल्माया गया था, जिसे फराह खान ने कोरियोग्राफर किया था। कथित तौर पर खान और शर्मा के बीच की एक्शन की सीक्वेंस फिल्माया गया था। फिल्म के कुछ सीक्वेंस में दिल्ली की 360 साल पुरानी जामा मस्जिद होगी अप्रैल 2016 के अंत में मुख्य अभिनेता सलमान खान को उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरपुर नगर में शूटिंग के एक हिस्से के रूप में स्कूटर की सवारी करते देखा गया था। फिल्म ने अपने पहले ही तीन दिनों में लगभग दो से छः करोड़ की कमाई की। ऐसा करने वाली यह पहली भारतीय फिल्म बन गई। इसने अपनी विस्तारित पाँच दिवसीय शुरुआत की सप्ताह से लगभग 328 करोड़ की कमाई की। तीन अगस्त 2016 तक फिल्म ने भारत में 416 करोड़ रुपये और विदेशों में 24 करोड़ 24 मिलियन की डॉलर की कमाई की। अब तक की चौथी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म बन गई। चीन में रिलीज होने से पहले फिल्म दुनिया भर में कमाई पाँच सौ उनासी पच्चीस करोड़ थी, जिसमें भारत में चार सौ इक्कीस पच्चीस करोड़ और विदेशों में एक सौ अंठावन करोड़ शामिल है। 9 दिसंबर 2018 तक चीन में रिलीज के बाद फिल्म ने दुनिया भर में छः सौ तेईस की तैंतीस करोड़ मिलियन की कमाई की है। सुल्तान ने अग्रिम की बुकिंग के लिए एक ही नया रिकॉर्ड बनाया। अपनी रिलीज के दिन सुल्तान को औसतन के सत्तर दर्शक मिले और लगभग की छत्तीस चौवन करोड़ की कमाई की। अपने दूसरे सप्ताह के अंत तक फिल्म ने अनुमानित की दो सौ अठहत्तर करोड़ की कमाई कर ली थी। इसका अंतिम घरेलू सकल की चार सौ इक्कीस पच्चीस करोड़ था। 24 जुलाई 2016 तक फिल्म ने संयुक्त राज्य और कनाडा में अनुमानित उनचालीस सौ उनसठ करोड़, संयुक्त अरब अमीरात और खाड़ी सहयोग की परिषद में बावन से चौरानवे करोड़ की, यूनाइटेड की किंगडम में चौदह से सात करोड़ की, ऑस्ट्रेलिया में छः से पैंसठ करोड़ तीस करोड़ का संग्रह किया था। पाकिस्तान और नए क्षेत्रों में तीस करोड़, यूनाइटेड की किंगडम में यह मिलियन से अधिक के साथ खुला और वर्ष के अंत तक सकल अठारह मिलियन हो गई, जिससे यह 2016 की यूके की दूसरी सबसे अधिक कमाई करने वाली विदेशी भाषा की फिल्म बन गई। दंगल के नीचे की जुलाई 2016 तक फिल्म ने न्यूजीलैंड में दो सौ तिरानवे करोड़ और मलेशिया में एक सौ नौ करोड़ का संग्रह किया था। 10 जुलाई 2016 तक फिल्म ने जर्मनी में 33 लाख रुपए कमाए थे। तीसरी सप्ताह के अंत में सुल्तान की कुल विदेशी कमाई लगभग की बाईस से सत्तावन मिलियन डॉलर की एक सौ इक्यावन की दो करोड़ थी। तीन अगस्त 2016 तक सुल्तान विदेशों में चौबीस से दो मिलियन डॉलर की एक सौ इकसठ करोड़ की कमाई की थी, जिससे यह विदेशी बाजारों में छठी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म बन गई।
इसकी चीन में रिलीज से पहले इसकी विदेशी कमाई की 180 करोड़ थी। चीन में जहां फिल्म 31 अगस्त 2018 को रिलीज हुई, फिल्म ने 16 दिसंबर 2018 तक चौवन मिलियन अमेरिकी की डॉलर की कमाई की। 9 दिसंबर 2018 को समाप्त की समाप्त के दौरान की साप्ताहिक की चीन बॉक्स ऑफिस की चार्ट पर फिल्म में सातवें नंबर पर पहुंच गई। 9 दिसंबर 2018 तक फिल्म ने विदेशों में मिलियन की कमाई की है। इस फिल्म पर आधारित एक आधारित के गेम की निन्यानवे गेमर्स की द्वारा की मोबाइल की मोबाइल फ़ोन के लिए जारी किया गया। 6 जुलाई 2016 को फिल्म की डिजिटल की कॉपी डार्कनेट में उपलब्ध होने की सूचना मिली थी। इस बात की पुष्टि करते हुए कि निर्माताओं की द्वारा सीबीएफसी की बोर्ड को समीक्षा के लिए भेजे गए नमूने से प्रतिलिपि बनाई गई थी, लीक की जांच कर रहे हैं। साइबर अपराध की विशेषज्ञों ने कहा कि रिसुआ की पुष्टि हो गई है। फिल्म की प्रति की डार्कनेट पर उपलब्ध है और जल्द ही यह योग्य टोरेंट पर उपलब्ध है। हालांकि फिल्म की निर्माता यश राज फिल्म ने इस तरह के विकास से इनकार किया कि एक निजी अन्वेषक की किसलय की चौधरी ने दावा किया। दो घंटे छत्तीस मिनट लंबी फिल्म की उपलब्ध थी और उसकी उसी का स्क्रीनशॉट में ट्विटर के साथ साझा किया। उन्होंने कहा, मंगलवार शाम से कई वेबसाइटों को अवरुद्ध कर दिया गया है और लिंक की तुरंत हटा दिया गया था कि उन्होंने कहा। सलमान खान की पटकथा के लेखक के सलीम खान और उनकी पहली पत्नी सुशीला चरक से सबसे बड़े बेटे हैं, जिन्होंने सलमा नाम का अपनाया था। 27 दिसंबर उन्नीस सौ पैंसठ को एक मुस्लिम पिता और हिंदू मां के घर जन्म खान का पालन पोषण दोनों धर्मों में हुआ। उन्नीस सौ अस्सी में जब सलमा और सलीम का तलाक हो गया और उनके पिता ने अभिनेत्री हेलेन से शादी कर ली। तलाक हो गया और उनके पिता की पिता ने अभिनेत्री हेलेन से शादी कर ली तो उनके पिता के साथ बच्चों की संबंध शत्रुतापूर्ण हो गए और विदेशों में और वर्षों के बाद ही ठीक हुए। सलमान खान के दादा दादी अलाकोई की पश्तून थे। अफगानिस्तान से, जो 18 वर्ष के दशक के मध्य में इंदौर राज्य इंदौर की रेडी रेजी की डेंस की अब मध्य प्रदेश में ब्रिटिश भारत में आकार बस गए थे। हालांकि अब जसीम खान ने अभिनेता की अपने जीवन में कहा है कि उनके पूर्वज ब्रिटिश की भारत की वर्तमान खैबर की पख्तूनख्वा की पाकिस्तान की उत्तर पश्चिम की सीमा प्रांत की स्वाति घाटी में मलकंद के यूसुफजई की पश्तून की अकुजई की उप जनजाति के थे। उनके दादा अब्दुल रशीद खान इंदौर राज्य के उप महानिरीक्षक थे।
जिन्हें होलकर काल की दिलेर जंग की पुरस्कार के सम्मानित किया गया था। खान की मां की एक गृहिणी है, जिनके पिता बलदेव सिंह चरक की एक डोगरा की राजपूत जम्मू और कश्मीर के जम्मू से आते हैं और उनकी मराठी मां महाराष्ट्री आती है। खान की हिंदी और अंग्रेजी के अलावा मराठी भी बोल सकते हैं। उनके दो भाई हैं अरबाज खान और सोहेल खान और दो बहनें अलवीरा खान अभिनेत्री हो, जिनकी शादी अभिनेता निर्देशन की अतुल की अग्निहोत्री और एक ही दर्जन बहन की अप्रिता से हुई है। सलमान ने अपनी स्कूली शिक्षा की मुंबई के ब्रांड का एक सेट के स्टेनिलाइंस की हाई स्कूल में पूरी की, जैसा कि उनके छोटे भाइयों की अरबाज और सोहेल ने किया था। इससे पहले कि उन्होंने अपने छोटे भाई अरबाज के साथ कुछ वर्षों तक ग्वालियर के सिंधिया स्कूल में पढ़ाई की, जिन्होंने मुंबई के सेंट के जेवियर्स के कॉलेज में पढ़ाई की लेकिन पढ़ाई छोड़ दी थी। उन्नीस सौ उनासी तिरानवे प्रापान और सफलता के खान ने अपनी अभिनय की शुरुआत की उन्नीस सौ अट्ठासी की फिल्म बीवी हो तो ऐसी से की, जिसे में उन्होंने एक ही सहायक की भूमिका निभाई। उन्होंने सूरज आर बड़जात्या की रोमांटिक पारिवारिक ड्रामा मैंने प्यार किया उन्नीस सौ उनासी में प्रमुख की भूमिका निभाई, जो उस समय सबसे अधिक कमाई करने वाली भारतीय फिल्मों में से एक बन गई। इसने उन्हें उसी समारोह में सर्वश्रेष्ठ पुरुष की प्रापण के लिए नामांकन के साथ साथ फिल्मफेयर की सर्वश्रेष्ठ की अभिनेता के लिए अपना पहला नामांकन अर्जित किया। बाद वाले को बड़जात्या को सम्मानित किया। मैंने प्यार किया को अंग्रेजी में हेवन लव की क्लस स्पेनिश में तो अमो और तेलुगु में प्रमुख पावरालू के रूप में डब किया गया था। उन्नीस सौ नब्बे में खान की अभिनीत एक फिल्म की रिलीज हुई बागी बॉक्स ऑफिस पर सफल रही। इसके बाद उन्नीस सौ इक्यानवे में तीन सामान्य रूप से सफल फिल्में रही पत्थर के फूल, सनम बेवफा और कुर्बानी। उसी वर्ष खान ने संजय दत्त और माधुरी दीक्षित के साथ रोमांटिक ड्रामा साजन में सह कलाकार के रूप में काम किया। उन्नीस सौ चौरानवे में खान राजकुमार संतोषी की अंदाज अपना अपना में आमिर खान के साथ सह कलाकार दिखाई दिए। रिलीज के समय फिल्म बॉक्स ऑफिस पर असफल रही, लेकिन पिछले कुछ वर्षों में इसने एक परत का दर्जा हासिल कर लिया है कि बाद में वर्ष में उन्होंने निर्देशन की सूरज बड़जात्या के साथ रोमांस हम आपके हैं कौन में सहयोग किया। सह कलाकार की माधुरी दीक्षित उन्नीस सौ पंचानवे की पुरस्कार सत्रह के दौरान फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ फिल्म के निर्देशन के अभिनेत्री के लिए तीन फिल्मफेयर पुरस्कार जीतने।
इसने वर्ष की सबसे लोकप्रिय फिल्म होने का राष्ट्रीय पुरस्कार भी जीता। दुनिया भर में दो मिलियन की दो मिलियन से अधिक की कमाई करने वाली यह फिल्म उस साल की सबसे बड़ी बॉलीवुड हिट और उस समय तक की सबसे अधिक कमाई करने वाली भारतीय फिल्म बन गई। यह बॉक्स ऑफिस की इंडिया की हिंदी सिनेमा में अब तक की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर की सूची में से एक है। 2006 में बॉक्स ऑफिस की इंडिया के अनुसार यह अब तक की चौथी सबसे अधिक कमाई करने वाली बॉलीवुड फिल्म थी। उन्नीस सौ पंचानवे में उन्होंने राकेश रोशन के करण अर्जुन में शाहरुख खान के साथ अभिनय किया। दोनों ने भाइयों की भूमिका निभाई जो परिवार की शत्रुओं के द्वारा मारे जाने के बाद पुनर्जन्म लेते हैं। करण के रूप में उनकी भूमिका ने उन्हें उन्नीस सौ पंचानवे फिल्म फेयर और अभिनेता की पुरस्कार के लिए नामांकित किया गया। उन्नीस सौ छियानवे में खान ने संजय लीला भंसाली के निर्देशन में बनी पहली फिल्म खामोशी द म्यूजिकल में अभिनय किया। वह भी दिखाई दिए और राज कंवर के एक्शन ने जीत को हिट कर दिया। उन्नीस सौ संतानवे में उनकी दो रिलीज हुई, जुड़वा और औजार। पहली डेविड धवन के द्वारा निर्देशित एक कॉमेडी थी जिसमें उन्होंने जन्म के समय अलग हुआ जुड़वा बच्चों की दोहरी भूमिका निभाई। खान ने उन्नीस सौ अंठानवे में पांच अलग अलग फिल्मों में काम किया। उनकी पहली release romantic comedy film Pyaar Kiya Toh Darna Kya थी, जो काजोल के साथ थी, जो उस साल की सबसे बड़ी व्यावसायिक सफलताओं में से एक थी। इसके बाद मध्यम रूप से सफल नाटक की जब प्यार किया तो किससे होता है आया, जिसमें खान ने एक ऐसे युवक की भूमिका निभाई जिसने अपने बेटे होने का दावा करने वाले एक बच्चे को अपनी हिरासत में लेना होता है। फिल्म में खान के प्रदर्शन ने अनुकूल आलोचनात्मक की समीक्षा अर्जित की। उन्होंने करण जौहर के निर्देशन में बनी पहली फिल्म कुछ कुछ होता है मैं एक विस्तारित की कैमियो भी किया, जिसके लिए उन्होंने सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता की श्रेणी के तहत दूसरा फिल्मफेयर पुरस्कार अर्जित किया। उन्नीस सौ निन्यानवे में खान ने तीन फिल्मों में अभिनय किया, हम साथ साथ हैं, बीवी नंबर एक और हम दिल दे चुके सनम में ऐश्वर्या राय और अजय देवगन के साथ, जिसने उन्हें फिल्मफेयर पुरस्कार में एक सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का नामांकन दिलाया। फिल्म में उनकी प्रदर्शन की अनुकूल समीक्षा की गई, जिसमें रेडिफ की शर्मिला की टेलीकॉम ने कहा, सलमान प्यारे हैं, वह नाटकीय दृश्यों में हैम करते हैं, लेकिन कॉमेडी और उन रोमांटिक दृश्यों को करने में बहुत सहज दिखते हैं। दो हज़ार बीस में खान ने चोरी चोरी चुपके चुपके में दिखाई दिए, जिसने सरोगेट बच्चे के जन्म के मूल्य को संबोधित किया। इसमें खान ने एक अमीर की उद्योगपति की भूमिका निभाई जो अपनी पत्नी के बांझ होने के बाद एक सरोगेट मां को काम पर रखता था। रेडिट की सुकन्या वर्मा ने लिखा है कि फिल्म में एक बेतुकी कहानी थी, लेकिन साथ ही कलाकारों का सहज प्रदर्शन भी था, जिससे इसके अन्य दोषों को काम में काम करने की मदद मिली। 2002 में उन्होंने हम तुम्हारे हैं सनम में अभिनय किया। तेरे नाम 2003 के लिए तरण आदर्श ने उनके बारे में कहा, सलमान खान एक ऐसी भूमिका में असाधारण है जो उन्हें टी के लिए फिट बैठता है। वह उन दृश्यों में आग लगाती है जो बेचैनी की मांग करती है, लेकिन कठिन बाहरी के नीचे एक कमजोर व्यक्ति होता है और यह पहलू अंदर होता है, विशेष रूप से कि बाद के रीलों में सामने आता है। उनकी भावनात्मक की विस्फोट शानदार है। निर्देशन की सतीश की कौशिक ने फिल्म के खान के काम में खाम को खान को काम को मजबूत मानते हुए कहा, सलमान ने फिल्म में शानदार प्रदर्शन किया है। उन्होंने एक ग्रहण की अपरागत की प्रदर्शन किया है। मेरा मानना है कि यह सलमान खान की करियर का अब तक का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन है। उन्होंने मुझसे शादी करोगी 2004 और नो एंट्री 2005 जैसी कॉमेडी के साथ अपना करियर जारी रखा। खान ने 2007 की शुरुआत सलमाए एवं की इश्क फिल्म से की थी। वह हॉलीवुड की फिल्म मैरी गोल्ड में अमेरिकी अभिनेत्री की अली लटर के साथ दिखाई दिए। फिल्म ने एक ही भारतीय पुरुष और एक ही अमेरिकी महिला प्रेम कहानी को बताया। खान ने 2009 के दौरान की ग्रेम शो के दम के दूसरे सीजन को मेजबानी की। बेज एशिया यूके की 2008 की एक रिपोर्टर के अनुसार शो ने सोनी के एंटरटेनमेंट टेलीविज़न के लिए भारतीय टेलीविज़न की रेटिंग में अपना तीसरा स्थान हासिल करने के लिए सप्राप्त लक्ष्य की रेटिंग की अंक की टीआरपी अर्जित की। 2009 की वर्तमान की व्यवसायिक की सफलता वह कोरियोग्राफर से निर्देशन में बने प्रभु देवा द्वारा की निर्देशित वांटेड में दिखाई दिए। फिल्म को आमतौर पर सकारात्मक समीक्षा मिली। बॉलीवुड की हंगामा के तरण आदर्श ने इसे पाँच में से चार स्टार रेटिंग दी। सलमान खान की स्टार पावर पर सवारी चाहता था। वह शहर में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता नहीं हो सकता, लेकिन वांटेड जैसी फिल्म में एक भूमिका में जो उनकी व्यक्तियों के बिस्तर की तरह लगता है, आप किसी और के बारे में नहीं सोच सकते जो इस भूमिका को फल फूल रहे। रेडिट की राजा सेन ने 25 की रेटिंग दी और कहा, लेखन शौकिया और बकवास दोनों, जबकि गाने सादे गुण हैं। खान भले ही मजे कर रहे हो, लेकिन वांटेड जैसा फिल्म इस बात को रेखांकित करती है कि बॉलीवुड युवा की प्रमुख पुरुषों की एक नस्ल की कितनी बुरी तरह से ज़रूरत है और मौजूदा लोगों की किस तरह फिट होने वाली की भूमिकाओं की ज़रूरत है।
वह उस वर्ष दो अन्य फ़िल्मों में मैं और मिसेज के खाना और लंदन की ड्रीम्स में दिखाई दिए। 2010 में खान की पहली रिलीज़ अनिल शर्मा की फ़िल्म वीर थी। अपनी अगली फ़िल्म दबंग में खान ने अप फ़िल्म में हास्य प्रभाव वाले एक निडर पुलिस वाले की भूमिका निभाई। इकोनॉमी की टाइम्स ने फ़िल्म को बेवकूफ़ और साजिश और विश्वसनीयता के मामले में पूर्ण असंगति होने के बावजूद अपनी व्यावसायिक सफलता के लिए उल्लेखनीय बताया। टाइम्स ने उद्योग को भी नोट किया कि लोकप्रियता ने लोकप्रियता को खान की उपस्थिति के लिए जिम्मेदार ठहराया, जिसमें कहा गया है कि वे सलमान खान के स्टार करिश्मे को इसके अंशन का श्रेय देते हैं जो चुलबुले पांडे की अतिशयता की भविष्य की बेलगाम उत्साह और जोश के साथ करने में कामयाब रहे हैं। दबंग ने कई पुरस्कार जीते, जिसमें संपूर्ण की मनोरंजन प्रदान करने के वाले के सर्वश्रेष्ठ लोकप्रियता फ़िल्म का राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कार शामिल है। बाद में इसे तमिल और तेलुगु में दोबारा बनाया गया। फ़िल्म का निर्माण उनके भाई अरबाज खान ने किया था। हिंदुस्तान टाइम्स के द्वारा यह बताया गया कि फ़िल्म पूरे देश में पूरे घर में खुल गया। खान को उनके प्रदर्शन के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए स्टार स्क्रीन अवार्ड और star of the year male के लिए स्टार डस्ट अवार्ड मिला। उन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए उनके छठे फ़िल्मफेयर पुरस्कार के लिए भी नामांकित किया गया था कि अनुपमा चोपड़ा ने अपनी प्रदर्शन के बारे में लिखा, यह एक जीवन भर की भूमिका है जो सलमान खान के इसे ऐसे काटती है जैसे कोई भूखा आदमी दावत खा जाता है। वह पूरी तरह से उसमें रहता है, अकड़ता और लड़खड़ाता है और यहाँ तक कि खुद को धोखा भी देता है। खान की 2011 की पहली रिलीज़ रेडी थी। रेडी ने 2011 की दूसरी सबसे अधिक कमाई करने वाली बॉलीवुड फ़िल्म होने का रिकॉर्ड बनाया। वह अगली बार बॉडीगार्ड में दिखाई दिए, जो 2010 में इसी नाम का मलयालम फ़िल्म की रीमेक थी। फ़िल्म की समीक्षकों के द्वारा अच्छी तरह से प्राप्त नहीं हुई थी, हालाँकि यह वर्ष की भारत की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फ़िल्म बनी। खान की 2012 की पहली रिलीज़ एक था टाइगर थी, जहां उन्होंने कैटरीना कैफ के साथ अभिनय किया और एक भारतीय जासूस के रूप में काम किया। फ़िल्म को समीक्षकों से मिली-जुली प्रतिक्रियाएँ मिली और बॉक्स ऑफ़िस पर बेहद मज़बूत संग्रह की शुरुआत हुई। यह फ़िल्म यशराज की फ़िल्म के साथ उनके पहले जुड़ाव को चिह्नित करती है। खान ने 2012 में अरबाज खान के निर्माण के तहत दबंग की अगली कड़ी दबंग दुई को रिलीज़ किया। दबंग दुई अंत की वित्तीय की स्तर पर 25 मिलियन के राजस्व के साथ एक बड़ी वित्तीय के सफलता के रूप में उभरा। एक साल के अंतराल के बाद खान की 2014 की पहली रिलीज जय हो थी, जिसमें उन्होंने डेजी शॉ के साथ अभिनय किया था। उनकी दूसरी रिलीज किक एक तेलुगु फिल्म की रीमेक है, जिसने रू ईद पर भारत में दो अरब क्लब। उन्होंने फिल्म का हैंगओवर गीत भी गाया। खान की 2015 की पहली फिल्म बजरंगी भाईजान, जो ईद पर रिलीज हुई थी, को आलोचकों और जनता से प्रशंसा मिली और रिलीज होने पर बॉक्स ऑफिस के कई रिकॉर्ड तोड़ दिए। फिल्म ने अपने पहले सप्ताह में एक सौ चौरासी मिलियन अमेरिकी डॉलर की कमाई करते हुए पीके के पिछले रिकॉर्ड को पीछे छोड़ दिया। पीके के बाद 30 क्लब में प्रवेश करने वाली यह खान की पहली और दूसरी बॉलीवुड फिल्म थी। यह फिल्म वर्तमान में भारत और दुनिया भर में छह अरब से अधिक का संग्रह के साथ दूसरी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली बॉलीवुड फिल्म है। बजरंगी भाईजान ने अपनी रिलीज के 20 दिनों को भीतर 30 करोड़ को पार कर लिया और भारत में अब तक की दूसरी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई, जबकि उनकी दूसरी फिल्म प्रेम रतन धन पायो एक दिवाली रिलीज की आलोचकों और जनता से मिश्रित समीक्षा मिली और रिलीज के बाद बॉक्स ऑफिस पर कई रिकॉर्ड तोड़े। यह फिल्म की एक मिलियन से अधिक की कमाई करने वाली सलमान खान की लगातार नौवीं फिल्म बन गई। फिल्म ने अपने पहले सप्ताह में एक सौ तिहत्तर मिलियन की कमाई की। 25 नवंबर तक फिल्म ने दो से एक मिलियन का संग्रह किया। इसके साथ खान ने तीन बैंक टू की बैंक फिल्में देने वाले एकमात्र अभिनेता बन गए जिन्होंने घरेलू स्तर पर दो मिलियन से अधिक की कमाई की। वह भारत में ही वर्ष में मिलियन के से अधिक की घरेलू संग्रह वाले करने के संग्रह करने वाली एकमात्र अभिनेता बन गए। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। Dosto Aj ki is Video में हम बात करेंगे बॉलीवुड की सुपरस्टार सलमान खान की करियर की सबसे बड़ी मूवी जिसका नाम है सुल्तान। तो दोस्तों अगर आप भी सलमान खान की फ़ैन हो और अगर आप sultan movie को देखना चाहते हो और साथ ही साथ इस मूवी को बजटिंग बॉक्स ऑफिस कलेक्शन को जानना चाहते हो तो इस Video में अंत तक जरूर बने रहिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना नाम भी ना भूलिएगा। सुल्तान अली अब्बास की जफर द्वारा की निर्देशित 2016 की भारतीय हिंदी भाषा की स्पोर्ट्स की ड्रामा फिल्म है। यश राज फिल्म बैनर तहत के आदित्य चोपड़ा द्वारा की निर्मित फिल्म में सलमान खान की अनुष्का शर्मा के साथ शीर्षक चरित्र के रूप में है। फिल्म की सुल्तान अली खान पर केंद्रित है, जो एक की काल्पनिक की पहल पहलवान और हरियाणा के पूर्व की कुश्ती चैंपियन है, जिनके सफल करियर ने उनके निजी जीवन में दरार पैदा कर दी है। फिल्म 6 जुलाई 2016 को दुनिया भर में रिलीज हुई थी।
इसने दुनिया भर में छः से तीन तैंतीस करोड़ मिलियन की कमाई की है। यह और यह अब तक की दसवीं सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म है। सुल्तान अली खान की एक ही मध्यम आयु वर्ग के स्थानीय की पहलवान और प्रो कुश्ती की चैंपियन है, जो हरियाणा के एक छोटे से शहर रेवाड़ी में एकांत जीवन जी रहे हैं। त्रि पटेल द्वारा की समर्थित एक निजी मिश्रित मार्शल आर्ट लीग के संस्थापक की आकाश की ओबेरॉय को उनके पिता द्वारा की सुल्तान की लोकप्रियता को बचाने के लिए भर्ती करने के लिए प्रोत्साहित किया जाता है। हरियाणा की यात्रा करने के बाद वह सुल्तान को भर्ती के प्रस्ताव देता है, जो स्पष्ट रूप से मना कर देता है और कहता है कि वह कुश्ती से पूरी तरह से सेवानिवृत्त हो गया है। अपनी सेवानिवृत्ति के पीछे के कारण पीछे के कारण की तलाश में आकाश सुल्तान के करीबी के दोस्त गोविंदा का सामना करता है, जो बताता है कि सुल्तान का करियर कैसे शुरू हुआ। 2008 में सुल्तान को राज्य स्तर की पहलवान और स्थानीय कुश्ती कोच की बेटी अरफा हुसैन से प्यार हो गया। हालांकि वह शुरू में उसके प्रति ठंडी होती है, लेकिन वह सुल्तान को एक ही दोस्त के रूप में स्वीकार करती है। जब वह दावा करता है कि वे प्रतिबंध हो तो वह उसका अपमान करती है और वह कहती है कि वह केवल एक अच्छी तरह से परिचित पहलवान से शादी करेंगी। अपना सम्मान जीतने के लिए दृढ़ संकल्प सुल्तान खुद को गहन प्रशिक्षण के लिए समर्पित करता है। अंत का एक ही राज्य स्तरीय कुश्ती की टूर्नामेंट में जीतता है। साथ ही एक साथ अरफा भी दोनों शादी कर लेते हैं और विभिन्न अंतर्राष्ट्रीय खेलों में भारत का प्रतिनिधित्व करते हुए मान्यता की प्राप्त पहलवान बन जाते हैं। जब दोनों को अल्पता ओलंपिक के दल के लिए चुना जाता है तो अरफा को पता चलता है कि वह गर्भवती है। वह भारत के लिए ओलंपिक की स्वर्ण पदक जीतने के अपने बचपन के सपने को छोड़ देती है, जिसे सुल्तान तब पूरा करता है। उसे आश्चर्य होता है कि सुल्तान की उपलब्धि उसे घमंडी बना देती है और वह एक ही कार्यक्रम में एक ही रिपोर्टर को थप्पड़ मार देता है। वह तुर्की में स्वर्ण जीतने के लिए अरफा को उसकी नियत तरीके के करीब छोड़ देता है। लौटने पर उन्होंने पाया कि उनके नवजात बेटी की गंभीर की रक्ताल्पता के कारण मृत्यु हो गई थी। बच्चे के पास एक दुर्लभ ओ की रक्त प्रकार था, जो सुल्तान के समान था, जिसकी अनुपस्थिति ने बच्चे को दाता से वंचित कर दिया। गुस्से में अरफा सुल्तान को छोड़कर अपने पिता के साथ रहने का फैसला करती है। अपनी पति और अपनी पत्नी और बच्चे को खोने से उदास सुल्तान अपने बेटे के नाम का ब्लड बैंक खोलने के लिए धन जुटाता है। आज के समय में आकाश सुल्तान से वादा करता है कि टूर्नामेंट की सुपर पुरस्कार की राशि ब्लड बैंक की खोलने के उसके सपने को पूरा करेगी। सुल्तान भाग लेने के लिए सहमत हो जाता है और दिल्ली में प्रशिक्षण के लिए यात्रा करता है, जहां आकाश उसे एमएमए कोच को फतेह सिंह से मिलवाता है, जो शुरू में उसे मना कर देता है लेकिन उसके दृढ़ की संकल्प को देखने के बाद सहमत हो जाता है। दो महीने की प्रशिक्षण के बाद सुल्तान अपनी काया को वापस पा लेता है और सीखता है कि फ्रीस्टाइल में कुश्ती कैसे की जाती है। अपनी पहली लड़ाई में सुल्तान ने कैपोइरा शैली का उपयोग करके प्रतिद्वंदी को हरा दिया। वह जल्द ही मैचों की एक ही श्रृंखला जीतकर और इस प्रक्रिया में अरफा का समर्थन प्राप्त करेंगे, एक ही राष्ट्रव्यापी की सनसनी बन जाता है। प्रतिद्वंदी टायरन के वुडली के खिलाफ सेमीफाइनल और दौर के दौरान सुल्तान लड़ाई जीत जाता है, लेकिन गंभीर रूप से घायल हो जाता है और उसे अस्पताल में भर्ती होना पड़ता है। डॉक्टर आकाश को बताता है कि सुल्तान को दोबारा युद्ध नहीं करना चाहिए कि कहीं ऐसा ना हो कि उसके चोटें घातक हो जाए। अरफा वार्ड में आती है और उसे लड़ाई जारी रखने के लिए प्रेरित करती है। फाइनल मैच के दौरान सुल्तान अपने प्रतिद्वंदी को हराने के लिए अपने दर्द पर काबू पाता है और अंत में टूर्नामेंट की जीत जाता है और अपनी पत्नी के साथ फिर से सुल्तान पुरस्कार राशि का उपयोग करके एक ब्लड बैंक की खोलता है और अरफा कुश्ती शुरू करती है। कुछ साल बाद वह एक ही अच्छी को जन्म देती है, जिसे सुल्तान पहलवान के रूप में प्रतिनिधित्व करना शुरू कर देता है। इस परियोजना की घोषणा पहले जून 2015 में यूट्यूब पर जारी टीजर के साथ की गई थी। खान फिल्म में हरियाणा के एक ही पहलवान की भूमिका निभाते नजर आएंगे। फिल्म की तैयारी के लिए खान ने लायनल की स्टोर के मार्गदर्शन में कुश्ती प्रशिक्षण लिया। अक्टूबर 2015 में अमेरिकी की अभिनेता के सिल्वेस्टर के स्टेलोन फिल्म के खान के ऑन स्क्रीन कोच के रूप में कास्ट किए जाने की खबरें थी। हालांकि फिल्म की कार्यकारी की निर्माता राजा मुखर्जी ने साफ किया कि स्टेलोन की फिल्म में अभिनय करेंगे। बाद में संजय की दत्त को खान के आग्रह के अनुसार कोच की भूमिका निभाने की अफवाह उड़ाई गई। हालांकि बाद में खान ने बताया कि उन्होंने कभी भी दत्त की भूमिका के लिए आदित्य चोपड़ा पर जोर नहीं दिया। दिसंबर 2015 में रणदीप ने हुड्डा को बाद में फिल्म में खान को कोच की भूमिका निभाने के लिए साइन किया।
काई पो चे की अमित शान की कथित तौर पर प्रेसिडेंट को युवा सुल्तान की भूमिका के लिए साइन किया गया था। हालांकि मार्च 2016 में उन्होंने पुष्टि की कि वह खान के छोटे भाई की भूमिका निभा रहे हैं। एमएम के फाइटर की टायरन वुडली को फिल्म में अन्य सेनानियों के साथ खान के साथ साइन किया गया है। जनवरी 2016 में अनुष्का शर्मा के खान के साथ महिला प्रधान भूमिका निभाने के लिए साइन किया गया था। एक पहलवान के रूप में अपनी भूमिका के लिए शर्मा ने फिल्म के लिए कुश्ती की शिक्षा ली। फरवरी 2016 में बस्को किसिंजर को फिल्म के कोरियोग्राफर के रूप में साइन किया गया था, वैभवी मर्चेंट की जगह जिन्होंने व्यक्तिगत की प्रतिबद्धताओं के कारण फिल्म छोड़ दी थी। फिल्म का प्री प्रोडक्शन अक्टूबर 2015 में शुरू हुआ, जहां खान ने फिल्म में अपने चरित्र की एक तस्वीर फेसबुक पर पोस्ट की। फिल्म को मुख्य फोटोग्राफी दिसंबर 2015 में एनडी के स्टूडियो कर्जत की और डेब्यू जेडब्ल्यू की मैरियट की मुंबई में शुरू हुई, जहां फिल्म का पहला शेड्यूल फिल्माया गया था। पहला शेड्यूल का फिल्मांकन दिसंबर 2015 के अंत में पूरा किया गया था। दूसरा शेड्यूल का फिल्मांकन 2016 जनवरी 2016 में शुरू किया गया था, जहां खान ने एक्शन दृश्यों के लिए फिल्माया गया था। मार्च 2016 की शुरुआत में एक गाना गया फिल्माया गया था, जिसे फराह खान ने कोरियोग्राफर किया था। कथित तौर पर खान और शर्मा के बीच की एक्शन की सीक्वेंस फिल्माया गया था। फिल्म के कुछ सीक्वेंस में दिल्ली की 360 साल पुरानी जामा मस्जिद होगी। अप्रैल 2016 के अंत में मुख्य अभिनेता सलमान खान को उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरपुर नगर में शूटिंग के एक हिस्से के रूप में स्कूटर की सवारी करते देखा गया था। फिल्म ने अपने पहले ही तीन दिनों में लगभग दो से छः करोड़ की कमाई की। ऐसा करने वाली यह पहली भारतीय फिल्म बन गई। इसने अपने विस्तारित पाँच दिवसीय शुरुआत की सप्ताह से लगभग 328 करोड़ की कमाई की। तीन अगस्त 2016 तक फिल्म ने भारत में 416 करोड़ रुपये और विदेशों में 24 करोड़ 24 मिलियन की डॉलर की कमाई की। अब तक की चौथी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्म बन गई।